Hello everyone, hello hello hello, कैसे हैं सारे के सारे? ऑल द ब्यूटीफुल किड्स, सारे प्यारे प्यारे बच्चों, समझदार समझदार बच्चों, ये मैं उम्मीद कर रहा हूं कि धीरे धीरे अब समझदार हो रहे हैं, है ना? हर वक्त ऐसा तो नहीं रखना कि हम बच्चे हैं, हम बच्चे हैं, हम बच्चे हैं, हम पे तरस खाओ, ऐसा तो होता नहीं है। कब तक बच्चे बन के रहना है, है ना? You should have a child inside you. आपके अंदर का जो बच्चा है वो जिंदा रहना चाहिए, लेकिन इसका ये मतलब नहीं कि आप हमेशा बचपने में रहो। धीरे धीरे आपको मैच्योर होना होता है, ठीक है? पढ़ाई करने के सारे तरीके जो टीचर्स बता रहे हैं उसको अच्छे से फॉलो करना होता है। अगर आपको अपने टारगेट तक पहुंचना है तो जो टीचर जो समझा रहा है उसे एज इट इज फॉलो करना सीखो, ठीक है? ये याद रखो कि आप स्टूडेंट हो और जिसकी आप बातें सुन रहे हैं वो आपके टीचर्स हैं। टीचर्स आपको हमेशा सही गाइडेंस देंगे, ठीक है? तो अपना ज़्यादा दिमाग ना चलाएं और टीचरों की बात को अच्छे से सुनें, ठीक? मैंने पहले भी कहा था, हर बार हर लेक्चर में बताया जाता है कि आगे हम क्या पढ़ने वाले हैं, तो उसके लिए मैंने कहा था हर बार एनसीईआरटी रीड करके आनी है। बहुत कम बच्चे हैं जो एनसीईआरटी रीड करके बैठते हैं, और ये मेरी गारंटी है, जो भी बच्चे एनसीईआरटी रीड करके आते हैं वो जब क्लास के लेक्चर को सुनते हैं तो उन्हें चीज़ें जल्दी समझ में आ जाती हैं, उनको जल्दी क्रिस्टल क्लियर हो जाती हैं। अगर मेरी इस बात से आप सहमत हो तो कमेंट बॉक्स में वो बच्चे ज़रूर कमेंट करें जो एनसीईआरटी रीड करके आते हैं पहले से क्लास में। जिन भी बच्चों को लग रहा है कि एनसीईआरटी रीड करके आने से उनको फ़ायदा हो रहा है, अपने अपने कमेंट बॉक्स में ये चीज़ ज़रूर डालो कि बाकी तुम्हारे फ्रेंड्स को भी इस चीज़ का मोटिवेशन मिले, उन्हें जेन्युइनली ये चीज़ पता चल जाए कि क्यों ज़रूरी है एनसीईआरटी पहले से पढ़ के आना। कोई भी टॉपिक किसी भी लेवल पे आप पढ़ते हो, आपकी फेमिलियरिटी इंपॉर्टेंट होती है। अगर आप अपने आप को फेमिलियर ही नहीं रखेंगे टॉपिक से तो आपके लिए क्लास में हर चीज़ काला अक्षर भैंस बराबर हो जाएगा, ठीक है? हाँ जी, तो ये ज्ञान की वर्षा हो चुकी है आज की, इससे ज़्यादा और कोई ज्ञान नहीं देना है आज मुझे आपको। तो with this note your Agrim sir welcomes you to your Drona batch with lecture number two of molecular basis of inheritance. First lecture जो हमने किया था, पहले लेक्चर में हमने बिल्कुल बेसिक आउटलाइन देखी कि हमने कहा भाई बेसिस ऑफ इनहेरिटेंस क्या था हमारा, जीन। हमने कहा जीन क्या है, पोर्शन ऑफ dna. उस पोर्शन ऑफ dna से क्या होता है, RNA का सिंथेसिस। फिर हमने फुल फॉर्म लिख दी dna RNA की। हमने देखा कि dna हो या RNA, दोनों में न्यूक्लिक एसिड का कॉन्सेप्ट सेम है। और हमने कहा उन दोनों में डिफरेंस क्या था, शुगर के टाइप का, डीऑक्सीराइबो शुगर या राइबो शुगर।
फिर हमने बोला ये जो न्यूक्लिक एसिड होते हैं दीज आर पॉलीन्यूक्लियोटाइड्स, ये बहुत सारे न्यूक्लियोटाइड से बना हुआ पॉलीमर है, एक चेन है। फिर हमने देखा भाई न्यूक्लियोटाइड क्या होता है, तो हमने कहा न्यूक्लियोटाइड में पहले दो पार्ट आते हैं न्यूक्लियोसाइड एंड फॉस्फेट, फिर न्यूक्लियोसाइड को भी तोड़ दो तो नाइट्रोजीनस बेस एंड शुगर। तो टोटल तीन पार्ट थे, nitrogenous base, sugar and phosphate. Nitrogenous base और शुगर के बीच का बॉन्ड हमने कहा था एन ग्लाइकोसाइडिक बॉन्ड, शुगर और फॉस्फेट के बीच के बॉन्ड को हमने कहा था फॉस्फोएस्टर बॉन्ड। हमारा शुगर जब नाइट्रोजीनस बेस से जुड़ता है तो हमेशा फर्स्ट कार्बन से जुड़ता है, हमारा शुगर जब फॉस्फेट से जुड़ता है तो हमेशा फिफ्थ कार्बन से जुड़ता है। ये एनसीईआरटी की सारी चीजें हमने पढ़ी थी कि प्यूरिन है, पायरिमिडीन है, purine double ring, pyrimidine single ring, purine में एडेनिन गुआनिन, पायरिमिडीन में साइटोसिन यूरासिल थाइमिन, और हमने कहा था इन पायरिमिडीन्स में से cytosine is common to both, uracil सिर्फ RNA, थाइमिन सिर्फ dna के अंदर मिलता है। सारी चीज पढ़ी थी। नाइट्रोजन की पोजीशंस याद रखने को कहा था, तो प्यूरिन में 1379, पायरिमिडीन में 1 एंड 3। ग्लाइकोसाइडिक बॉन्ड किससे बनता है, तो प्यूरिन में कहा था C one of sugar N nine of nitrogenous base से जुड़ता है, पायरिमिडीन में C one of sugar N one of pyrimidine से जुड़ता है। फिर हमने कहा दो न्यूक्लियोटाइड के बीच में हमेशा 3 prime to 5 prime phosphodiester bond count किया जाता है। ये सारी चीजें पढ़ने के बाद हम शिफ्ट कर गए थे कि हमारा dna का जो स्ट्रक्चर है वो क्या है। तो हमने कहा था वॉटसन और क्रिक ने बताया था dna डबल हेलिक्स है, दो स्पाइरल पैरेलली घूमते हैं एक साथ, राइट हैंडेड कॉइलिंग है लेकिन ऑपोजिट डायरेक्शन था, एक 5 टू 3 है, दूसरा 3 टू 5 है। क्यों था वो हमने शुगर की अरेंजमेंट देखी थी। हमने कहा था एक शुगर अपवर्ड डायरेक्शन में, एक शुगर नीचे के डायरेक्शन में, क्यों? तभी हमने कहा था एडेनिन और थाइमिन के सरफेसेस सामने आके बॉन्ड बनाएंगे, दोनों अगर सेम डायरेक्शन में होंगे तो हमने कहा था एडेनिन थाइमिन आपस में बॉन्ड नहीं बना सकते, गुआनिन साइटोसिन आपस में बॉन्ड नहीं बना सकते। तो ये चीज हमने पढ़ ली थी सारी की सारी। फिर हमने देखा था सेलिएंट फीचर्स के बाद कि हमारा सारा का सारा जो इंफॉर्मेशन का फ्लो होता है वो फ्लो हमने डिस्कस किया था कि क्रिक ने अकेले ने बताया था कि वो यूनिडायरेक्शनल फ्लो है, कि dna अपने dna की कॉपी बनाता है रेप्लिकेशन नाम से, dna RNA बनाता है ट्रांसक्रिप्शन नाम से, RNA प्रोटीन बनाता है ट्रांसलेशन नाम से। फिर एनसीईआरटी ने सवाल पूछा कि क्या इसका उल्टा भी हो सकता है, तो हमने कहा हाँ हो सकता है, लेकिन कहां से? RNA से उल्टा dna बन सकता है, प्रोटीन से RNA नहीं बनता। RNA से उल्टा dna बन सकता था, उसे रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन कह रहे थे। वो टेमेन और बाल्टीमोर ने डिस्कवर किया था और सिर्फ कुछ वायरसेस में मिलता है।
और उनके अंदर भी हमने कहा था बाकी सारी प्रोसेस वैसे ही होगी, वो जो dna बनाएगा उससे वापस से नया RNA, फिर उससे एक प्रोटीन बनेगा। तो ये सारा का सारा हमने अपने प्रीवियस लेक्चर में कर लिया था। वापस से इसको अच्छे से रिवाइज करो, सारी चीजें ऐसे ही फिंगर टिप्स पे तुम्हारी आ जानी है। उनको चार चार बार लिख के देखो, उनको चार चार बार रीड करते रहो। दस जगह से दस चीजें नहीं पढ़नी है दस बार, वही एनसीईआरटी और वही नोट्स को बार बार रीड करो। कोई चीज दिमाग में नहीं बैठ रही है, सब कुछ हटाओ, ए फोर शीट लो, बुलेट पॉइंट्स में सारे पॉइंट लिखने शुरू करो। Everything has to be imbibed in your memory. हर चीज तुम्हारी मेमोरी में बिल्कुल समा जाना चाहिए, ठीक है। हाँ जी, तो लास्ट लेक्चर में हमने कहा था कि पैकेजिंग करना है, लेकिन लास्ट लेक्चर में वो कवर नहीं हो पाया था, तो उसे हमने कैरी फॉरवर्ड कर दिया था इस लेक्चर में। तो आज हम देखेंगे कि वो जो सारा का सारा dna है वो कैसे सेल के अंदर रहता है। लास्ट लेक्चर में हमने पढ़ा था, एनसीईआरटी ने चार ऑर्गेनिजम्स के dna के बारे में बताया है। फाइव एक्स वन सेवन फोर के लिए एनसीईआरटी ने कहा कि उसके पास single stranded circular DNA present होता है। लैम्डा बैक्टीरियोफाज के पास उन्होंने कहा डबल स्ट्रैंडेड लीनियर dna है। ई कोलाई के पास double stranded circular DNA, humans के पास डबल स्ट्रैंडेड लीनियर dna। Human का हैप्लॉइड कंटेंट दिया था 3.3 point three into ten to the power nine base pairs. हमारे एक सेल के अंदर हम बोलते हैं कि न्यूक्लियस डिप्लॉयड था हमारा, मतलब वहां पे चीजें डबल सेट में थी। तो जो एक सेट का dna है उसमें 3.3 point three into ten to the power nine base pairs हैं, लगभग 3 बिलियन बेस पेयर्स हैं एक dna सेट में। तो हर न्यूक्लियस में तो दो dna सेट्स हैं, तो कितने हो गए लगभग 9 बिलियन बेस पेयर्स हो गए लगभग। अभी 9 बिलियन बेस पेयर्स का dna हमारे माइक्रोस्कोपिक न्यूक्लियस के अंदर है, तो वो हम कॉन्सेप्ट देखेंगे कि पैकेजिंग कैसे हुई। फिर हम देखेंगे कॉन्सेप्ट ऑफ genetic material. अभी तक हमने क्या देखा, हमने ये देखा कि फ्रेडरिक मिशर ने बताया था कि आपके जो सेल्स होते हैं उनके अंदर न्यूक्लियस है और न्यूक्लियस के अंदर एसिडिक थ्रेड्स हैं, ये बताया था मिशर ने, तो उसे न्यूक्लिन नाम दिया। फिर हमने कहा कि ये जो न्यूक्लिन है, ये जो dna है, इसका स्ट्रक्चर कैसा है, ये वॉटसन और क्रिक ने बताया था। अरविंद शारगाफ के ऑब्जर्वेशंस को लिया, विल्किंस के ऑब्जर्वेशन को लेके अपनी नॉलेज से उन्होंने प्रूफ दे दिया कि भाई dna ऐसा होगा, उन्होंने बता दिया ये चीज। लेकिन वही dna आपका genetic material है, वो इंफॉर्मेशन कैरी करता है, इंफॉर्मेशन को एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन में पास कराता है। ये कैसे कैसे पता चला वो हम पढ़ेंगे। तो हम इस टॉपिक में देखेंगे ग्रिफिथ का experiment, एवरी मैक्लॉड मैकार्टी का experiment, हर्शी और चेस का experiment, और लास्ट में हम देखेंगे कि genetic material बनने के लिए क्या प्रॉपर्टीज होनी चाहिए। हम देखेंगे कि dna और RNA में क्या-क्या डिफरेंसेस हैं, क्यों हम dna को एक बेटर genetic material मानते हैं, ये सब हम इस लेक्चर में देखने वाले हैं। ठीक है, so with this note everyone is ready. Comment box में डाल दो, कमेंट बॉक्स में डाल दो, कोई चक्कर नहीं है, कमेंट बॉक्स में डालो if you are ready और not now. तुरंत कमेंट बॉक्स में डाल दो, यहाँ पे भी, हाँ बिल्कुल डालो, डालो, very good, good, yes everyone is ready, everyone is ready, all right. चलो जी स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहला टॉपिक हमारा आज का pacakaging of dna helix, pacakaging of dna helix, इसके बारे में सबसे पहले हम पढ़ेंगे। ठीक है, चलो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे प्रोकैरियोट्स की, और प्रोकैरियोट्स में best example is none other than E coli. Prokaryote की जब हम बात करते हैं तो dna का नेचर तो सब में सेम है, डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड, तो नेचर एसिडिक है dna का। और ओवरऑल चार्ज जब हम देखते हैं तो dna has a negative charge, तो dna का नेचर एसिडिक, dna का नेचर नेगेटिव। अब हमें पता है ऑपोजिट्स अट्रैक्ट ईच अदर। अब मैं चाहता हूं अगर इस dna को पैकेज करना तो मुझे कोई ऐसी चीज चाहिए जिसका नेचर एसिडिक का ऑपोजिट हो और नेगेटिव का भी ऑपोजिट हो। तो यहां पे जो प्रोटीन्स आते हैं dna को बाइंड करने के लिए, the proteins for DNA binding, भाई dna क्या है? एक धागा है, आपको उस धागे को कंडेंस करना है प्रोटीन की मदद से।
तो जो प्रोटीन यहाँ पे काम करते हैं, they are basic in nature, they have a positive charge and the name of the proteins are polyamines. तो पॉलीअमाइन के प्रोटीन्स हैं और dna का एसिडिक धागा है, तो ये बेसिक और एसिडिक, पॉजिटिव और नेगेटिव मिल जाते हैं और तब dna आपका पैक हो पाता है। ठीक है, dna कंडेंसेस, कंडेंस करने का मतलब कॉइल करना, कॉइल करना, किसी चीज को लपेटना, लपेटते हैं ना बैठ के, बहुत बड़ी बड़ी लपेटते हैं, है ना, हमारे यहाँ तो ऐसा, हमारे यहाँ तो वैसा, हम ऐसे हम वैसे, है ना, ये तो मैंने करके छोड़ दिया, बहुत लपेटते हैं। तो ऐसे ही तुम्हारे dna में भी लपेट है, dna में भी लपेटा आता है। तो DNA coils with the help of protein, DNA condenses to form loops. छोटे छोटे लूप्स में dna कंडेंस हो जाता है। किस रीजन में कंडेंस होता है? प्रोकैरियोट की बात कर रहे हैं, तो DNA condenses to forms loops in a region called nucleoid. बचपन की चीज है ये, बचपन वाली चीजें हैं ये, इलेवेंथ में भी पढ़ते हैं, टेंथ के बच्चे को भी पढ़ाया जाता है ये, कि प्रोकैरियोट के पास न्यूक्लियस नहीं होता, प्रोकैरियोट के पास न्यूक्लियोइड होता है। न्यूक्लियस जैसा एक रीजन है, न्यूक्लियस नहीं है, न्यूक्लियस जैसा रीजन है। उस रीजन में dna लूप्स बना के कॉइल हुआ हुआ है। किसकी मदद से? प्रोटीन्स की मदद से। कैसे प्रोटीन? बेसिक और पॉजिटिवली चार्ज्ड। क्या नाम है प्रोटीन का? पॉलीअमाइंस नाम है प्रोटीन का। ठीक है, तो इस तरीके से उन्होंने ये चीज बता दी। देख लो अपना सिंगल व्यू, जो भी रिटन वर्क कंप्लीट करना है रिटन वर्क कंप्लीट करो, हम बढ़ते हैं आगे। ठीक है, क्या मिलेगा हमें? हमने कहा कि जो ई कोलाई है, ई कोलाई के लिए एनसीईआरटी ने क्या कहा? 4.6 into ten to the power 6 base pairs हैं इसके पास। 4.6 into ten to the power 6 base pairs हैं। प्रीवियस लेक्चर में हमने क्या देखा था? हर बेस पेयर के बीच का गैप कितना था? 0.34 नैनोमीटर्स। तो जब हम ई कोलाई की dna की लेंथ देखते हैं ना पूरी, DNA length of E coli, तो it comes out to be 1.36 millimetre. वो माइक्रोस्कोपिक बैक्टीरिया है, माइक्रोस्कोपिक बैक्टीरिया 10 की पावर माइनस सिक्स माइक्रोमीटर्स में है वो, लेकिन उसके अंदर जो dna है वो 1.36 मिलीमीटर का है। तो 1.36 mm को तो तुम अपने नॉर्मल स्केल पे भी मेजर कर सकते हो। लेकिन क्या याद रखने की चीज है, हमने क्या कहा था कि जो हमारा dna है इसका डायमीटर इज जस्ट 2 नैनोमीटर। तो ये बहुत पतला मॉलिक्यूल है, 2 नैनोमीटर इज माइक्रोस्कोपिक नैनोमीटर्स, लेकिन जो लंबाई है इसकी वो 1.36 मिलीमीटर की है। तो ये सारी जो पैकेजिंग हुई है, ये पैकेजिंग इस तरीके से हुई है, प्रोटीन्स की मदद से पैकेजिंग की जाती है, ठीक है, प्रोटीन्स के मदद से पैकेजिंग हो रही है। देख लो सिंगल व्यू में इसको, सिंगल व्यू में देख लो इसको। ई कोलाई का पूरा dna लेंथ प्रीवियस लेक्चर में भी देख लिया था हमने, जो हमने लास्ट लेक्चर किया था उसके अंदर हमने देखा था पूरा का पूरा dna लेंथ 4.6 इंटू टेन टू पावर सिक्स बेस पेयर्स का dna है इसके पास, ठीक है। dna की लेंथ 1.36 mm, dna का बेस पेयर 4.6 इंटू टेन टू द पावर सिक्स बेस पेयर। जब हम एक प्रोकैरियोटिक सेल को देखते हैं, ई कोलाई वगैरह के सेल्स को देखते हैं, तो हमने क्या पढ़ा होता है कि इन सब के पास, इलेवेंथ की चीज है ये, इन सब के पास आउटरमोस्ट ग्लाइकोकैलिक्स नाम की लेयर होती है। ग्लाइकोकैलिक्स के अंदर इन सब के पास पेप्टाइडोग्लाइकन की सेल वॉल होती है, प्रोकैरियोट्स हैं, और इन सब के पास अंदर प्लाज्मा मेम्ब्रेन होती है। प्लाज्मा मेम्ब्रेन की इनफोल्डिंग को इलेवेंथ में हम पढ़ते हैं, मीजोसोम कहा जाता है। अब जो आपका dna है, जो भी dna है वो इस मीजोसोम से कनेक्टेड है और वो ऐसे लूप्स बना के फैला हुआ है dna. सारा का सारा dna इस तरीके से लूप्स बना के है, और इन लूप्स के अंदर ये जितनी लूप्स हैं प्रोटीन्स की मदद से कंडेंस्ड हैं। इनकी सबकी coiling is with the help of basic and positively charged polyamines. ठीक है, तो यह है सारा का सारा सुपर कॉइल्ड dna लूप्स बना बना के, और जितने हिस्से में ये फैला हुआ है, हमने कहा था कोई मेम्ब्रेन नहीं होती यहाँ पे, इतने रीजन में जितने में ये dna फैला हुआ है, दिस रीजन, कोई मेम्ब्रेन बाउंड बाउंड्री नहीं है यहाँ पे। This region is known as nucleoid. Nucleoid उस रीजन को बोलते हैं जिसमें इसका dna है। This is all the super coiled DNA. साथ में प्रोटीन्स की मदद से कॉइलिंग हो रखी है। ये डॉट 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 बस एरिया मार्क करने के लिए दिखाया है, ब्लू वाली डॉट एरिया मार्क करने के लिए दिखाया है कि इतने रीजन में आपका genetic material फैला हुआ होता है। ठीक है, तो इस तरीके से बैक्टीरिया में हमें चीजें मिलती हैं। This is how DNA is packaged in a prokaryote. ठीक है, देख लो single view. This is how DNA is packaged in prokaryotes. क्या क्या लिखा है एनसीईआरटी ने? एनसीईआरटी की लाइंस कॉपी की है यहाँ पे। प्रोकैरियोट्स में जैसे कि E coli, DNA is not scattered. ऐसा नहीं है कि पूरे सेल में dna रैंडमली फैला हुआ है, ऐसा नहीं है। dna नेगेटिव चार्ज का है, it is held with some proteins that have positive charge. तो इस प्रोटीन का नाम तुम्हें बता दिया गया है, इन प्रोटीन्स को हम कह रहे हैं पॉलीअमाइंस। क्या लिखा है? In a region known as nucleoid. तो न्यूक्लियोइड उस एरिया को बोल रहे हैं जितने में dna सिकुड़ के फैला हुआ है, पूरे सेल के साइटोप्लाज्म में नहीं फैला हुआ, एक छोटे सी रीजन में फैला हुआ है। The DNA in nucleoid is organized in large loops held by proteins. तो यही डायग्राम तुम्हें बना के दे दिया है।
ग्रीन कलर का dna है और जो रेड कलर दिख रहा है यहाँ पे, all the red colour is for protein which binds DNA. The DNA binding protein is in red. उसकी मदद से लूप्स बना बना के dna न्यूक्लियोइड रीजन में फैला हुआ है। और ये इलेवेंथ में हम पढ़ते हैं कि ये जो genetic material है मीजोसोम से जुड़ा होता है। इलेवेंथ में हम पढ़ते हैं कि ये मीजोसोम प्लाज्मा मेम्ब्रेन की इनफोल्डिंग होती है। तो इवन दो dna की जो थिकनेस है, वो जो डायमीटर है वो टू नैनोमीटर्स है, लेकिन ये बहुत लंबा dna है, वन पॉइंट थ्री सिक्स मिलीमीटर का dna है। तो this is the pacakaging of dna helix in prokaryotes. ठीक है, आगे बढ़ते हैं। ठीक है, नेक्स्ट बारी आती है यूकैरियोट्स की। यूकैरियोट्स वो जिनके पास प्रॉपर न्यूक्लियस है, और हम इसको स्पेशली पढ़ रहे हैं अपनी मदद से, ह्यूमंस की मदद से हम पढ़ेंगे। ठीक है, करते हैं शुरू। हमने क्या कहा एनसीईआरटी में Introduction में क्या लिखा था? ह्यूमन का हैप्लॉइड कंटेंट, ह्यूमन का जो एक जीनोम होता है वो था three point three into ten to the power nine base pair. ठीक है, ये तो हैप्लॉइड कंटेंट है, बट हमारे हर सेल के न्यूक्लियस में हमने कहा था दो सेट हैं चीजों के, एक पापा से आया हुआ, एक मम्मा से आया हुआ। तो इसी ह्यूमन का टू एन कंटेंट कितना हो जाएगा? थ्री पॉइंट थ्री इंटू टू, तो six point six into ten to the power nine base pairs. हमारे हर सेल के न्यूक्लियस के अंदर इतने बेस पेयर्स हैं dna के। फिर हमने क्या कहा? Distance between two base pair, हमने क्या कहा था कि अगर हम dna बनाते हैं तो हमने कहा एक बेस पेयर ये रहा, एक बेस पेयर ये रहा, तो इनके बीच का जो गैप था वो हमारा क्या था? Zero point three four nanometres.
हमने क्या कहा था, पूरा एक पिच जो है जिसमें 10 बेस पेयर्स हैं उसकी पूरी की लेंथ थी 3.4 नैनोमीटर। तो हर बेस पेयर से दूसरे बेस पेयर के बीच में है 0.34 नैनोमीटर का लेंथ। तो ये हो गया मेरा 0.34 नैनोमीटर। इसको हम कैसे लिख सकते हैं, और 0.34 into ten to the power nine metre. 1 nanometre क्या लिखा था एनसीईआरटी ने, it was 1 billionth of a metre, तो 10 की पावर 9। तो अगर मुझे ह्यूमन का डिप्लॉयड लेंथ देखना हो, ह्यूमन का डिप्लॉयड लेंथ, तो मान लो ये है मेरा ए, ये है मेरा बी। भाई बेस पेयर्स इतने हैं और हर दो बेस पेयर के बीच का डिस्टेंस इतना है, तो अगर मैं ए और बी को मल्टीप्लाई कर दूं तो मुझे पूरे ह्यूमन डिप्लॉयड dna की लेंथ मिल जाएगी। And this length comes out to be 2.2 meters, है ना। बहुत सारे तारे लगा देते हैं यहाँ पे। एक सिंगल ह्यूमन सेल के न्यूक्लियस के अंदर 2.2 मीटर का dna है। जनरली हम एक नॉर्मल मेजर मानते हैं अप्रोक्सीमेशन का कि हमारे यहाँ से लेके हैंड के टिप तक, शोल्डर से हैंड के टिप तक हम रफली मानते हैं 1 मीटर है। तो हमारे सेल के न्यूक्लियस में 2.2 मीटर का dna है, एक न्यूक्लियस में। सेल तो माइक्रोस्कोपिक है, तो हमारे अंदर भी सोचो कितनी एक्सटेंसिव लेवल की पैकेजिंग चल रही है, कितने एक्सटेंसिव लेवल की pacakaging. dna वही 2 मीटर का है हमारा है, तो ये 2 नैनोमीटर्स, डायमीटर इसका 2 नैनोमीटर्स है बस। लेकिन जो हमारे अंदर 46 क्रोमोसोम्स हैं, सबको तुम एकदम सिंगल सिंगल धागे में खोलते जाओ तो वो पतले तो 2-2 नैनोमीटर जितने हैं, लेकिन लंबाई 2.2 मीटर्स की चली जाती है। इमेजिन, ये एक सेल के न्यूक्लियस की बात कर रहे हैं। अगर हम अपने पूरे बॉडी के सेल, ट्रिलियंस ऑफ सेल्स हैं हमारे अंदर, अगर हम उन सब का dna निकाल देना, 2.2 मीटर dna जोड़ते जाएं, तो इमेजिन करो कितना सारा dna हमारे से निकलेगा।
आप आराम से उस dna को जोड़ जोड़ के आराम से चांद पे जाके वापस भी आ सकते हो। इतना सारा dna हमारे अंदर, इतना सारा dna, ठीक है। तो अब ये तो स्टैब्लिश हमने कर लिया ह्यूमन में हैप्लॉइड कितना था, डिप्लॉइड कितना है, क्योंकि हमारे हर सेल में तो डिप्लॉइड कंटेंट है। 0.34 नैनोमीटर हर दो बेस पेयर के बीच का गैप है, तो टोटल dna की लेंथ आ गई 2.2 मीटर्स, ठीक है, आ गई। देख लो इसको सिंगल व्यू में, कुछ लिखना हो तो। अब इस dna को पैक कैसे कराएंगे? ह्यूमंस के अंदर भी सेम केस है, dna का नेचर थोड़ी चेंज हो जाएगा। DNA is acidic and negative. तो ह्यूमंस के अंदर जो प्रोटीन्स हैं, हमारे अंदर जो प्रोटीन्स हैं या यूकैरियोट्स के अंदर जो प्रोटीन्स हैं, उन प्रोटीन्स का नाम है histone protein. Histone proteins basic हैं, हिस्टोन प्रोटीन्स पॉजिटिवली चार्ज्ड हैं, and these proteins are rich in lysine and arginine. Protein किससे बनते हैं? अमीनो एसिड से। प्रोटीन्स बनते हैं अमीनो एसिड से। तो हिस्टोन का जो प्रोटीन है, it is rich in lysine and arginine. ये खुद बेसिक अमीनो एसिड्स हैं, तो इनकी रिचनेस की वजह से ओवरऑल हिस्टोन प्रोटीन बेसिक और पॉजिटिवली चार्ज्ड हो जाता है। तो सबसे पहले जो हमारा dna है वो इन हिस्टोन्स की मदद से पैक होता है। थोड़ा सा हम एनसीईआरटी के थोड़ा सा बाहर जाएंगे। कैसे? ये जो हिस्टोन्स है ना, ये टोटल होते हैं 5 टाइप्स के, 5 टाइप के हिस्टोन्स होते हैं। H1, H2A, H2B, H3, H4। 5 type के हिस्टोन्स की मदद से हम देखेंगे dna कैसे पैक होता है, ठीक है। सिंगल व्यू में देख लो, यूकैरियोट की बात कर रहे हैं, ह्यूमन के एग्जाम्पल को हमने ले लिया, तो हमारे अंदर 2.2 मीटर का dna है हर न्यूक्लियस के अंदर, हर डिप्लॉयड न्यूक्लियस के अंदर हमारे अंदर 2.2 मीटर का dna है। जो हमारे गैमीट्स हैं, स्पर्म या एग, वो हैप्लॉइड होते हैं, उनमें 1.1 मीटर का dna है, हाफ हो जाएगा एग्जैक्ट।
ह्यूमंस हो या कोई भी यूकैरियोट हो, सबका dna एसिडिक नेगेटिव, सब में हिस्टोन प्रोटीन है, उनका नेचर बेसिक और पॉजिटिव है। लाइसिन आर्जिनिन में बहुत रिच हैं और पांच टाइप्स के होते हैं, H one, H two A, H two B, H three और एच फोर। ठीक है, ये जो चार टाइप्स हैं, ये जो चार टाइप्स हैं, इन सब के दो दो मेंबर्स आते हैं और ये दो दो मेंबर जुड़ के एक सिंगल यूनिट बना देते हैं। उस सिंगल यूनिट को कहा जाता है हिस्टोन ऑक्टामर। ऑक्टा मतलब होता है एट, तो ये एक दो तीन चार, चार मेंबर कितनी बार हैं? दो दो बार हैं। ये चार हिस्टोन सब डबल डबल आते हैं, दो एच टू ए, दो एच टू बी, दो एच थ्री, दो एच फोर। तो टोटल यूनिट कितने हो गए? आठ। तो ये आठ हिस्टोन्स मिलके एक स्ट्रक्चर बनाते हैं जिसे हम कहते हैं histone octamer. These are known as histone octamer. और ये जो एच वन है ये अकेले काम करता है एज अ लिंकर हिस्टोन, ये काम करता है एज अ लिंकर हिस्टोन। देखते हैं पैकेजिंग कैसे होगी अगली स्लाइड में। H one is the linker histone, H two A, H two B, H three, H four चारों मिलके डबल डबल यूनिट में आके बनते हैं हिस्टोन ऑक्टामर। ठीक है, देखते हैं क्या डायग्राम देखो। अब अगर हम यहां पर देखें तो एच टू ए का एक मेंबर तुम्हें दिख रहा है, एक मेंबर इसके पीछे है। एच टू बी का एक मेंबर तुम्हें दिख रहा है, एक मेंबर पीछे है। एच थ्री का एक मेंबर तुम्हें दिख रहा है, एक मेंबर पीछे, एक मेंबर तुम्हें दिख रहा है, एक मेंबर पीछे। सेम चीज हर जगह है। H two A, H two B, H three, H four, H two A, H two B, H three, H four. तो ये चार हिस्टोन तुम्हें दिख रहे हैं, इनके एक एक मेंबर पीछे की तरफ भी हैं, तो टोटल आठ मेंबर मिलके ये बन गया एक हिस्टोन ऑक्टामर। अब इस, इस हिस्टोन ऑक्टामर के चारों तरफ आके dna लपेटना शुरू हो जाता है इस तरीके से, चारों तरफ आके dna लपेटता जा रहा है। ठीक है, ये है मेरा dna, ये है मेरा ऑक्टामर। ये पूरा यूनिट इसको कहा जाता है न्यूक्लियोसोम। न्यूक्लियोसोम क्या है? लगभग 200 बेस पेयर ऑफ dna है प्लस हिस्टोन का बना ऑक्टामर है। एक हिस्टोन के चारों तरफ, एक ऑक्टामर के चारों तरफ लगभग 200 base pair of DNA wrap होते हैं। 200 base pairs of DNA wrap around each histone octamer. ठीक है, तो ये एक न्यूक्लियोसोम बना, ये सारा का सारा सेकेंड न्यूक्लियोसोम, ये सारा का सारा थर्ड न्यूक्लियोसोम, ये सारे हैं आपके न्यूक्लियोसोम। क्या है न्यूक्लियोसोम? फिर से देख लो, what is a nucleosome? Nucleosome is a histone octamer plus 200 base pairs of DNA. Histone octamer क्या है? चार हिस्टोन्स डबल डबल आते हैं तो बनता है ऑक्टामर। आठ हिस्टोन्स का ग्रुप है। अब इन सब के बीच बीच में दो न्यूक्लियोसोम के बीच का जो dna है इनको जोड़ने के लिए आता है H one histone. हर दो न्यूक्लियोसोम के बीच में आता है H one histone. इसलिए एच वन को हमने क्या नाम दिया? Linker histone. एच वन क्या कर रहा है? It links DNA between two nucleosomes. हर दो न्यूक्लियोसोम के बीच में थोड़ा थोड़ा dna दिख रहा है हमें, ये जाता है और उस dna को भी और टाइट कर लेता है, अपने चारों तरफ और लपेट लेता है। तो बहुत सारे बीड्स हैं, उन पे dna स्ट्रिंग की तरह है। एनसीईआरटी की लाइन याद आ रही है?
बीड्स ऑन स्ट्रिंग। तो ये पूरी की पूरी थ्रेड क्या है मेरी? It is known as chromatin, it is the chain of nucleosomes. तो आपका वो जो दो नैनोमीटर का dna था वो हिस्टोन ऑक्टामर के चारों तरफ रैप होता चला गया, तो न्यूक्लियोसोम्स बन गए। ये दाने हैं और ये धागे हैं, दाने और धागे। बीड मतलब दाना, स्ट्रिंग मतलब धागा। तो बीड्स ऑन स्ट्रिंग अपीयरेंस ऐसे नजर आती है, ठीक है, इस तरीके से नजर आता है। और बीच में जो भी dna था, दो दो न्यूक्लियोसोम्स के बीच में, उस dna को रैप करने के लिए एच वन आया, उसको और चारों तरफ लपेट लेता है, तो ये और टाइट हो जाते हैं। तो न्यूक्लियोसोम का ये जो पूरा फाइबर बनेगा, जो न्यूक्लियोसोम्स का पूरा ग्रुप बनेगा, इस पूरे धागे को हम बोलते हैं क्रोमैटिन। द कंप्लीट धागा, complete structure will be known as chromatin. सारे न्यूक्लियोसोम्स मिलके क्रोमैटिन बन जाएंगे। सिंगल व्यू में देख लो इसको भी। सिंगल व्यू का मतलब आप इसको पॉज करके नोट कर सकते हैं। तो बहुत सारे न्यूक्लियोसोम्स H1 से और टाइट हो जाते हैं और वो पूरा एक सिंगल धागा बना लेते हैं नोन एज क्रोमैटिन। ठीक है, जब हम एक सेल को देखते हैं तो सेल के अंदर हम न्यूक्लियस बनाते हैं और न्यूक्लियस के अंदर हम क्या करते हैं, इस तरीके से हम बहुत सारे धागे बना लेते हैं, है ना। हमने क्या कहा, हमारा dna कैसा होता है, डबल स्टैंडर्ड है लेकिन लीनियर है, dna के फ्री एंड्स होते हैं। तो हमारे सेल के न्यूक्लियस में जो 46 क्रोमोसोम्स हम पढ़ते हैं, 46 इंडिविजुअल क्रोमैटिन्स हैं वो, 46 इंडिविजुअल क्रोमैटिन्स होते हैं वो, और कंडेंस होके 46 इंडिविजुअल क्रोमोसोम बनेंगे। और इन सब के ऊपर क्या होता है, इन सब पे इस तरीके से हम बीड्स बना देते हैं। तो ये जो बीड्स हैं दीज आर न्यूक्लियोसोम्स, और पूरे के पूरे धागे को हम बोलते हैं क्रोमैटिन।
आ रहा है समझ में? कमेंट बॉक्स में डालना समझ में आ रहा है तो, ठीक है। इस तरीके से सारी के सारी dna की हमारी पैकेजिंग हो जाती है। तो एक साथ इस पूरे को हम नाम दे देते हैं क्रोमैटिन। तो ये बीड्स ऑन स्ट्रिंग अपीयरेंस, धागे दिखते हैं और बीड्स नजर आती है, इसे हम कहते हैं बीड्स ऑन स्ट्रिंग अपीयरेंस। कैसे बनी? ऐसे बनी। dna पहले हिस्टोन ऑक्टामर के चारों तरफ रैप होते जाते हैं, बीच बीच में जो dna है उसको जोड़ने के लिए एच वन आ जाता है, तो उसको और टाइट कर देता है। तो इस तरीके से आपका dna से आपके न्यूक्लियोसोम की एक थ्रेड बन गई है नोन एज क्रोमैटिन। ठीक है, तो हमारे पास dna था, इस dna से बना क्रोमैटिन। क्रोमैटिन का बेसिक यूनिट क्या है? न्यूक्लियोसोम। न्यूक्लियोसोम की पूरी थ्रेड बन जाती है। यही क्रोमैटिन जब कंडेंस होता है तो एक स्ट्रक्चर बनता है जिसे हम बोलते हैं सोलेनॉइड। ये और कंडेंस होता है तो उसे हम बोलते हैं सुपर सोलेनॉइड। ये और कंडेंस होता है तो ये बनता है क्रोमैटिड, और ये और कंडेंस होगा तो ये बनेगा क्रोमोसोम। धीरे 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 dna कंडेंस होता जाता है। तो आपके पास dna की थ्रेड है। ये dna की thread over a period of time condense होके ऐसा शॉर्ट और थिक स्ट्रक्चर में चेंज हो जाता है, और इस छोटे से स्ट्रक्चर को आप बोल देते हो क्रोमोसोम। तो ये जर्नी है dna की क्रोमोसोम के कंडेंसेशन में। बहुत लंबा dna कंडेंस होता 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 चेंज हो जाता है। यहां से यहां तक की जर्नी तो इसकी है lower level of packaging, this is lower level of packaging. और जब ये क्रोमैटिन आगे कंडेंस होना शुरू होता है, इसको हम कहते हैं हायर लेवल ऑफ पैकेजिंग।
This is known as the higher level of packaging. Higher level of packaging में हिस्टोन का काम नहीं है। लोअर लेवल ऑफ पैकेजिंग में सारे हिस्टोन्स ने हेल्प करी। This is done with the help of histones. जो हायर लेवल ऑफ पैकेजिंग है सारी की सारी, it is done with the help of non histone chromosomal proteins. Non histone chromosomal proteins, NHCP। Non histone बोलने का मतलब है ये हिस्टोन वाले प्रोटीन्स नहीं है। हिस्टोन का काम खत्म हो गया क्रोमैटिन तक के लेवल पे। अब जब क्रोमैटिन से आगे कंडेंसेशन चलती है तो dna धीरे धीरे कॉइल होता जा रहा है, क्रोमैटिन और कॉइल होता जा रहा है, तो सोलेनॉइड नाम की शेप आती है, फिर सुपर सोलेनॉइड आता है, फिर क्रोमैटिड आता है, फिर क्रोमोसोम आता है। हमने क्या कहा था कि जो हमारा dna है ये 2 नैनोमीटर का डायमीटर है, लेकिन जब ये कंडेंस होके क्रोमोसोम बनता है तो 1400 नैनोमीटर की थिकनेस हो चुकी है इसकी। तो इमेजिन करो वो 2 नैनोमीटर का लंबा सा धागा कॉइल हो रहा है और थिक होता जा रहा है, और थिक होता होता 1400 नैनोमीटर का क्रोमोसोम बन जाता है। घर जाके, घर पे ही हो तुम, बट इलेवेंथ को, इलेवेंथ की एनसीईआरटी खोलना, उसमें सेल साइकिल खोलना, उसमें माइटोसिस खोलना, उसमें मेटाफेज खोलना। मेटाफेज में तुम्हें एनसीईआरटी में लाइन मिलेगी that during metaphase chromosomes are shortest and thickest. वो लंबे लंबे धागे क्रोमोसोम के कंडेंस होते होते एकदम छोटे और मोटे हो जाते हैं। तो इस तरीके से dna पैक होता जाता है। 2 नैनोमीटर से वो चेंज होके 10 टू 11 नैनोमीटर्स की थिकनेस पे आता है। फिर ये और कॉइल होके सोलेनॉइड्स की थिकनेस 30 नैनोमीटर्स की हो जाती है, और कॉइल होके सुपर सोलेनॉइड्स 300 नैनोमीटर के हो जाते हैं, और कॉइलिंग होके क्रोमैटिड 700 नैनोमीटर का हो जाता है। और ये दो क्रोमैटिड्स मिलके ही बनते हैं क्रोमोसोम, तो ये है 1400 नैनोमीटर। इस तरीके से dna कॉइल होता चला जाता है। सिंगल व्यू में देख लो, ठीक है।
फिर ये जो क्रोमैटिन है, बाय डिफॉल्ट सेल में जब तक वो सेल नॉन डिवाइडिंग है, ये भी इलेवेंथ के सेल चैप्टर में है, इलेवेंथ के सेल चैप्टर के न्यूक्लियस के अंदर एनसीईआरटी ने लिखा है कि नॉन डिवाइडिंग सेल में आपको क्रोमैटिन मिलता है। जब उस सेल को डिवाइड करना होता है तो वो प्रोफेज में जाता है, मेटाफेज में जाता है, एनाफेज में जाता है। तो प्रोफेज के अंदर ये कॉइल करके सोलेनॉइड, सुपर सोलेनॉइड, और प्रोफेज के एंड में आते आते वो क्रोमोसोम्स में चेंज हो जाते हैं। तो क्रोमैटिन वर्ड का मतलब क्या है? क्रोमा मतलब कलर्ड, टीन वर्ड आता है थ्रेड के लिए। तो क्रोमैटिन का मतलब हो गया हमारा coloured thread. Chromatin stands for coloured thread. Eleventh में दिया हुआ है, it was discovered by Fleming. ये सब इलेवेंथ की बुक में है कि chromatin were discovered by Fleming. जो भी आपका dna है, it can be stained by basic dyes. Basic dye मतलब बेसिक केमिकल नेचर के जो स्टेन होते हैं, जो कलर्ड डाइज होती हैं, उनसे आप dna को स्टेन कर सकते हो। तो न्यूक्लियस में कलर्ड धागे दिखते हैं, तो उन्होंने क्रोमैटिन नाम दिया था। अब ये जो क्रोमैटिन है ये दो टाइप का है, एक होता है हेटेरोक्रोमैटिन और एक होता है हमारा यूक्रोमैटिन। आपके पास जो न्यूक्लियस है, न्यूक्लियस के अंदर एक क्रोमैटिन है, तुमने स्टेन डाला है इसमें, तुमने कोई कलर्ड बेसिक नेचर की डाई डाली जो न्यूक्लियस के लिए स्पेसिफिक है, न्यूक्लियर थ्रेड्स के लिए स्पेसिफिक है। तो वो जब इसके अंदर जाएगी ना, तो वो दो टाइप की चीजें क्रिएट करती है। कुछ धागे होते हैं जो बहुत लाइट स्टेन लेते हैं और कुछ धागे हैं जो बहुत डार्क स्टेन लेते हैं। तुमने कलर तो डाल दिया, लेकिन कुछ रीजन थे क्रोमैटिन के जिन्होंने बहुत हल्का स्टेन लिया, उन्हें बोलते हैं यूक्रोमैटिन। जिन्होंने डार्क स्टेन लिया उन्हें बोलते हैं हेटेरोक्रोमैटिन। यूक्रोमैटिन की कॉइलिंग लूज होती है, हेटेरोक्रोमैटिन की कॉइलिंग बहुत टाइट होती है।
यूक्रोमैटिन क्योंकि लूजली कॉइल्ड है तो अनकॉइल करना आसान हो जाता है, इसकी वजह से इनसे RNA आसानी से बनता है। तो ये ट्रांसक्रिप्शनली एक्टिव है, इनसे RNA बन सकता है आसानी से। लेकिन क्योंकि ये बहुत टाइटली कॉइल्ड हैं, अनकॉइल करने में बहुत एनर्जी वेस्ट होती है, तो ज्यादातर केसेस में ये ट्रांसक्रिप्शनली इनएक्टिव होते हैं, इनसे RNA फॉर्म नहीं होता। तो ये हेट्रो और यू के डिफरेंसेस हैं। यूक्रोमैटिन में यू मतलब क्या है? सच्चा, क्रोमैटिन मतलब बेसिकली dna। जब हम क्रोमैटिन की बात करते हैं तो क्रोमैटिन में dna है, क्रोमैटिन में हिस्टोन है, लेकिन साथ में RNA भी आता है और बहुत सारे नॉन हिस्टोन प्रोटीन्स भी आते हैं। ये सब इलेवेंथ की बुक में दिया हुआ है। मेन कंपोनेंट क्या है यहाँ पे? मेन dna और हिस्टोन्स हैं, लेकिन साथ में RNA और नॉन हिस्टोन प्रोटीन्स भी हैं जो बाइंडिंग अच्छी कराते हैं। कलर्ड थ्रेड है, फ्लेमिंग ने डिस्कवर किया था, बेसिक डाई से स्टेन होते हैं। जब डाई से स्टेन करोगे तो जो सच्चा क्रोमैटिन है जिससे RNA बन सकता है वो सच्चा क्रोमैटिन, ठीक है, ऐसे याद रखना है इसको, सच्चा क्रोमैटिन जिससे RNA बने। RNA बनाने के लिए dna को अनकॉइल करना पड़ता है, तो जिसकी कॉइलिंग लूज है वो dna अनकॉइल आराम से होगा। और अगर कॉइलिंग लूज है, ढीली कॉइलिंग है, मतलब dna का कंटेंट थोड़ा कम है, तो वो कम स्टेन लेता है। हेट्रोक्रोमैटिन इनएक्टिव है, टाइट कॉइलिंग है, टाइट मतलब बहुत सारा dna पास पास है, तो डार्क स्टेन लेता है, ठीक है। ये वाली इंफॉर्मेशन इधर, ये दोनों इंफॉर्मेशन इलेवेंथ की बुक में है, ये दोनों इंफॉर्मेशन ट्वेल्थ की बुक में है। तो सिंगल व्यू में देख लो, pacakaging of dna helix, ये है सारी की सारी pacakaging of dna helix, ठीक है। तुरंत देखते हैं एनसीईआरटी क्या क्या लिखा है। Distance between two base pair was 0.34 nanometer या 0.34 into ten to the power minus nine metre.
Length of DNA double helix in a typical mammalian cell is calculated. कैसे कैलकुलेट करेंगे? मल्टीप्लाई कर दो total number of base pair distance between two base pair. तो हम ह्यूमंस के अंदर 6.6 into ten to the power nine base pair है, ये डिप्लॉइड कंटेंट है, 3.3 हैप्लॉइड था, और 0.34 से मल्टीप्लाई कर दो तो आंसर रफली आ जाएगा 2.2 मीटर। क्या लिखा है? न्यूक्लियस तो 10 की पावर माइनस सिक्स है, मतलब न्यूक्लियस इज इन माइक्रोमीटर, 10 की पावर माइनस सिक्स माइक्रो होता है, तो न्यूक्लियस माइक्रोमीटर में है, dna मीटर्स में है, तो ये कैसे पैकेजिंग करते हैं? तो ऑर्गेनाइजेशन काफी कॉम्प्लेक्स है यूकैरियोट्स की। एक सेट है पॉजिटिवली चार्ज्ड बेसिक प्रोटीन्स का जिसको हिस्टोन कहते हैं, सेट है पूरा, तो पांच चीजों का सेट है, H one, H two A, H two B, H three, H four. Protein acquires charge depending upon abundance of amino acid, कि उसके अमीनो एसिड में कौन से नेचर के मेंबर हैं। तो histones are rich in basic amino acids, lysine और आर्जिनिन में रिच है, दोनों ही अमीनो एसिड पॉजिटिवली चार्ज्ड होते हैं। अब क्या लिखा है, हिस्टोन्स ऑर्गेनाइज होते हैं, आठ मॉलिक्यूल्स जोड़ के ऑक्टामर बनाते हैं। नेगेटिवली चार्ज dna इस पॉजिटिवली चार्ज्ड ऑक्टामर के अराउंड जुड़ता है तो बनता है न्यूक्लियोसोम। एक टिपिकल न्यूक्लियोसोम में 200 बेस पेयर्स ऑफ dna आते हैं। The nucleosomes constitute the repeating unit of a structure in a nucleus. मैंने क्या कहा, वही न्यूक्लियोसोम्स की थ्रेड बनती जा रही है, बीड्स ऑन स्ट्रिंग, उस पूरे थ्रेड को क्रोमैटिन कहते हैं। Thread like stained bodies seen in nucleus. क्या बताया था? बिल्कुल चकरा जाते हो ना पढ़ते पढ़ते, बिल्कुल ऐसे बैठ जाते हो चकरा के। ये मैंने बना दिए हिस्टोन के सिर्फ ऑक्टामर। मैंने कहा इन हिस्टोन ऑक्टामर्स के चारों तरफ dna रैप हो रहा है, तो अब ये एक एक यूनिट बन गया न्यूक्लियोसोम। मैंने बोला हर न्यूक्लियोसोम के बीच में आ रहा है H1, जो इसको और टाइट करने में हेल्प करते हैं, और टाइट करके पास ले आएंगे। तो पास लाने के बाद ये पूरा का पूरा धागा जो बीड्स ऑन स्ट्रिंग अपीयरेंस दे रहा है, इसे ही आपने बोला chromatin. The chromatin are seen as beads on string structure.
The beads on string structure in chromatid is packaged to form chromatin fibers. वो और कंडेंस होता है तो वो सोलेनॉइड बनता है। क्रोमैटिन फाइबर हम बोलते हैं, सुपर सोलेनॉइड का दूसरा नाम है ये। Chromatin fibre is another name for super solenoid. And further condense होके वो मेटाफेज स्टेज वाला क्रोमोसोम बन जाता है। इस हायर लेवल ऑफ पैकेजिंग के लिए अलग से प्रोटीन्स चाहिए जिनको हम बोलते हैं नॉन हिस्टोन क्रोमोसोमल प्रोटीन्स। ठीक है, फिर उन्होंने क्या कहा, टिपिकल न्यूक्लियस में some region of chromatin are loosely packed, वो कम स्टेन लेते हैं, उन्हें यूक्रोमैटिन बोलते हैं। यूक्रोमैटिन ट्रांसक्रिप्शनली एक्टिव है। क्रोमैटिन जो डेंसली पैक्ड है, जो डार्क दिखता है, उसे हेटेरोक्रोमैटिन कहते हैं, और ये ट्रांसक्रिप्शनली यूजुअली इनएक्टिव होते हैं। ये है वो पूरी बीड्स ऑन स्ट्रिंग अपीयरेंस जो तुम्हें नजर आती है। धागे और दाने दिख रहे हैं, तो ये दाने न्यूक्लियोसोम्स के हैं और वो धागे dna हैं। ठीक है, ये खाली तुम्हारे रेफरेंस के लिए है, समझाने के लिए है बस कि ये दो नैनोमीटर का dna है, ये हिस्टोन्स की मदद से जब कंडेंस होने लग जाता है, ये देखो दिख रहा है, ये बहुत सारे मेंबर्स हैं जो हिस्टोन ऑक्टामर बने हैं, इनके चारों तरफ dna है, बीच बीच में एच वन हिस्टोन है जिनको और टाइट करता है। तो जब ये टाइट हो जाते हैं तो इनसे हमारा बनता है क्रोमैटिन। यही क्रोमैटिन कंडेंस होता जा रहा है, जैसे जैसे ये क्रोमैटिन कंडेंस होता जाएगा तो इस रीजन को इन्होंने यहाँ पे दिखाया है कि ये रहा थर्टी नैनोमीटर का सोलेनॉइड, इस तरीके से घूमते जाते हैं, ये और कंडेंस होते हैं तो ये बन जाते हैं क्रोमैटिन फाइबर या सुपर सोलेनॉइड। ये एक क्रोमैटिड है सेवन हंड्रेड का, पूरा क्रोमोसोम है फोर्टीन हंड्रेड का। और ये हमेशा कब होगा, जब तक सेल नॉन डिवाइडिंग है क्रोमैटिन, प्रोफेज में जाके वो कंडेंसेशन स्टार्ट करके मेटाफेज तक क्रोमोसोम्स बना देता है। ठीक है, तो ये था सारा का सारा pacakaging of dna helix. ठीक है जी, क्या क्या देखा हमने?
ई कोलाई में देख लिया dna का नेचर, प्रोटीन का नेचर, कैसे बाइंडिंग होती है, क्या लेंथ है वो हमने देख लिया। 4.6 point six into ten to the power six को 0.34 point three four into ten to the power minus nine से मल्टीप्लाई करोगे तो ये आंसर आ जाएगा। फिर एनसीईआरटी के डायग्राम बना दिए कि एक रीजन है न्यूक्लियोइड जिसमें ये सुपर लूप्ड है with the help of proteins. Eukaryote में देख लिया ह्यूमन के अंदर कितना dna हर न्यूक्लियस में, हिस्टोन प्रोटीन है और सेट ऑफ प्रोटीन्स हैं। इसमें से ये चार मिलके डबल डबल आके ऑक्टामर बनाते हैं। एच वन लिंकर हिस्टोन है। ऑक्टामर और dna जुड़ के न्यूक्लियोसोम बनता है। बीच बीच में जो dna उसको जोड़ने के लिए एच वन आ जाता है। पूरे धागे को क्रोमैटिन कहते हैं। इस तरीके से नजर आता है। जब तुम इसमें स्टेन डालोगे तो कुछ रीजन बहुत डार्क दिखेंगे, कुछ रीजन बड़े लाइट दिखेंगे। तो डार्क वाले को हेट्रो, लाइट वाले को यूक्रोमैटिन बोलोगे। इस कॉन्सेप्ट में कंडेंसेशन होती है। dna से क्रोमैटिन लोअर लेवल, बाकी आगे तक हायर लेवल। हायर लेवल में नॉन हिस्टोन प्रोटीन्स का काम आता है। दो नैनोमीटर का लंबा सा dna 1400 नैनोमीटर का थिक क्रोमोसोम बन जाता है। दोनों क्रोमैटिन की प्रॉपर्टीज हमने देख ली। ठीक है, चलो नेक्स्ट कॉन्सेप्ट पे मूव करते हैं। नेक्स्ट कॉन्सेप्ट हमने कहा था search for genetic material. Search for genetic material कैसे पता लगाया, कैसे ढूंढा genetic material को, ये देखते हैं। इसको हम तीन पार्ट्स में पढ़ेंगे। पहला पार्ट हम पढ़ेंगे ग्रिफिथ का, सेकेंड पार्ट हम पढ़ेंगे एवरी, मैक्लॉड, मैकार्टी का, और थर्ड experiment हम यहां पे पढ़ेंगे हर्शी और चेज का। तो ये तीन के बारे में हम एक एक करके पढ़ना स्टार्ट करेंगे सर्च फॉर genetic material में। तो first is Griffith's transformation experiment. First लिख लो Griffiths transformation experiment.
क्या किया था इन्होंने? एनसीईआरटी ने इसका ईयर दिया हुआ है 1928, तो NEET में ये ईयर पूछा जा सकता है, बहुत चांसेस हैं। क्या किया ग्रिफिथ ने? तो सबसे पहली चीज ग्रिफिथ ने बोला, उन्होंने एक बैक्टीरिया पे काम किया, उस बैक्टीरिया का नाम है स्ट्रेप्टोकोकस न्यूमोनी। स्ट्रेप्टोकोकस न्यूमोनी, इसी बैक्टीरिया का नाम न्यूमोकोकस न्यूमोनी भी है, इसी बैक्टीरिया का नाम डिप्लोकोकस न्यूमोनी भी है, इसी बैक्टीरिया के नाम है। इन्होंने लिए इसके दो टाइप्स, इन टाइप्स को स्ट्रेन कहते हैं। जैसे हमारे में वैरायटीज होती है ना, आप कोई सब्जी लेते हो, आम खरीदते हो तो बोलते हो ना आम की वैरायटीज हैं। आप चावल देखते हो उसकी वैरायटीज हैं। आप डॉग को देखते हो, डॉग की कितनी वैरायटीज हैं, कैट की कितनी वैरायटीज हैं। तो ऐसे ही बैक्टीरिया में जो वैरायटी होती है उसे स्ट्रेन कहते हैं। तो इन्होंने दो स्ट्रेन देखे, एक स्ट्रेन का नाम था आर, एक स्ट्रेन का नाम था एस। अब इन्होंने आर के अंदर भी बहुत सारे सैंपल लिए थे, R one, R two, R three and so on, S two, S three, S four, ऐसे बहुत सारे लिए थे कि आर के जो सैंपल है उनकी नंबरिंग कर रखी थी बहुत सारी, एस के सैंपल की नंबरिंग कर रखी थी। तो इनको जो सबसे अच्छे रिजल्ट मिले थे वो आर के सेकेंड सैंपल से, एस के थर्ड सैंपल से मिले। तो कई बुक्स में आपको ये are to और एस थ्री का कॉन्सेप्ट मिलता है, ठीक है। आप बहुत सारी बॉटल बनाते हो, उसमें नंबरिंग कर देते हो ना, तो बिल्कुल वैसी चीज है। अब आर और एस का मतलब क्या है? आर का मतलब है जब इसे हम ग्रो कराते हैं लैब में तो इनका जो ग्रुप आता है माइक्रोस्कोप में देखने में काफी रफ आता है, लेकिन एस वाले जो टाइप्स हैं माइक्रोस्कोप में जब इनको देखते हैं तो इनकी कॉलोनी काफी स्मूथ और एकदम सुंदर सुंदर है, बहुत सुंदर सुंदर कॉलोनी बनाते हैं ये, एकदम स्मूथ सरफेस्ड। ऐसा क्यों? आर वाले टाइप के पास ग्लाइकोकैलिक्स नहीं होता, ग्लाइकोकैलिक्स को हम बोलते हैं कैप्सूल। तो देयर इज नो ग्लाइकोकैलिक्स या कैप्सूल, लेकिन ये स्मूथ इसलिए है क्योंकि सबके पास कैप्सूल की लेयर है। तो जब ये ग्रो करते हैं ना तो एकदम यूनिफॉर्मली ग्रो करते हैं और स्मूथ सरफेस बना के ग्रो करते हैं। अब होता क्या है, इलेवेंथ में हम ये पढ़ते हैं, ये इलेवेंथ स्टैंडर्ड की चीज है कि जो ग्लाइकोकैलिक्स है, जो कैप्सूल होता है ना, वो होस्ट के इम्यून सिस्टम से बचाता है। बैक्टीरिया में उसका कैप्सूल उसके शील्ड की तरह है, उसके ढाल की तरह है, जो होस्ट के इम्यून सिस्टम से बचा लेता है। तो ये क्या है? दिस इज ए वायरुलेंट। ये डिजीज नहीं कराता, ये न्यूमोनिया नहीं कराता, नॉन पैथोजेनिक है क्योंकि इसके पास कैप्सूल नहीं है। अगर ये किसी एनिमल के अंदर जाएगा ना तो इम्यून सिस्टम से मार दिया जाता है, आर टू वाला टाइप। एस के पास है कैप्सूल, तो ये इम्यून सिस्टम से बचा रहेगा। ये होस्ट के इम्यून सिस्टम से, उनकी एंटीबॉडी से छुपा रहता है बिल्कुल। तो ये होस्ट के अंदर ग्रो करके डिजीज करा देता है। तो इसको हम बोलते हैं वायरुलेंट या इसको हम बोलते हैं पैथोजेनिक। नॉन वायरुलेंट डिजीज नहीं कराता, वायरुलेंट डिजीज कराता है। पैथोजेनिक मतलब डिजीज कराने वाला। तो दो टाइप थे आर और एस। आर के जितने भी सैंपल लिए उसमें से सेकंड सैंपल से रिजल्ट आया, एस के थर्ड सैंपल से रिजल्ट आया। तो आर और एस ये टाइप लिए स्ट्रेप्टोकोकस न्यूमोनी के, इसी के ये दो नाम भी आ सकते हैं, न्यूमोकोकस या डिप्लोकोकस। ये न्यूमोनिया कराता है, जानलेवा है। आर वाला नहीं है, एस वाला होता है। अब इन्होंने क्या कराया, ग्रिफिथ ने चूहे की बलिदान लिए। यस, चूहे का बलिदान लिया। क्या किया इन्होंने? इन्होंने लिया चूहा, चूहे के अंदर जो आर का बैक्टीरिया था वो इंजेक्ट कर दिया।
चूहे को कुछ नहीं हुआ, माउस जिंदा है। क्यों? क्योंकि आर डिसीज नहीं करा सकता, आर के पास कैप्सूल नहीं है, तो वो जैसे माउस के अंदर जाएगा ना, माउस का इम्यून सिस्टम आर को मार डालता है। ठीक है, एक और चूहा लिया, उसमें जो एस वाले बैक्टीरिया है उसका इंजेक्शन लगा दिया। एस वाला स्मूथ है, स्मूथ मतलब उसके पास कैप्सूल है, कैप्सूल होस्ट के इम्यून सिस्टम से इसको बचा लेता है। तो ये जब एस माउस के अंदर जाता है तो माउस के इम्यून सिस्टम को कुछ पता नहीं चलता। एस के मेंबर ग्रो करते रहते हैं, करते रहते हैं, माउस को डिसीज कराते हैं और चूहे का बलिदान हो जाता है, मर जाता है चूहा। अफसोस। फिर उन्होंने क्या किया, चूहा लिया और उसमें हीट किल्ड एस डाला। एस बैक्टीरिया था, टेस्ट ट्यूब में लिया और बर्नर के ऊपर रख के उबाल लिया उसको, पूरा अच्छे से उबाल दिया उस पानी को जिसमें वो बैक्टीरिया है। तो बैक्टीरिया मर चुका है, वो भगवान को प्यारा हो चुका है, उसके सारे अंजर पंजर टूट के अलग हो चुके हैं। तो ऑब्वियसली इनको रिजल्ट क्या मिला, चूहा जिंदा, एस को मार डाला उबाल उबाल के अच्छे से। ठीक है, अब इन्होंने क्या किया, इन्होंने जो हीट किल्ड एस था, जो हीट किल्ड एस का सॉल्यूशन है वो लिया और साथ में उसमें लाइव आर मिक्स कर दिया और कुछ देर के लिए इस कॉम्बिनेशन को रख के छोड़ दिया एज इट इज। अब उस ट्यूब के अंदर जिंदा आर है, उस ट्यूब के अंदर सारा डेड एस है जिसके dna RNA प्रोटीन सब अलग हो चुके हैं, पूरा सेल टूट के डिस्ट्रॉय हो चुका है। अब कुछ देर इसको रखने के बाद फिर इसको चूहे में डाला। अब तुम्हें साफ साफ दिख रहा है, लिविंग आर जब माउस में डालते हैं तो माउस जिंदा बच जाता है, है ना। जब हीट किल्ड एस माउस में डाला तो भी माउस जिंदा बच जाता है। लेकिन जब इन्होंने एस और आर के सॉल्यूशन को मिक्स करके रखा और इस मिक्सचर को माउस में डाला तो इन्होंने देखा कि मूषक महाराज जो थे वो मृत्यु के काल में समा गए। Mouse was found to be dead. Mouse को डेड कौन कर सकता है? सिर्फ लाइव एस है जो माउस को मार सकता है। ना तो लिविंग आर अकेला मार रहा था, ना हीट किल्ड एस मार रहा था, बट इनके कॉम्बिनेशन से चूहा मर गया। बड़ा अमेजिंग है कि अलग-अलग चूहा नहीं मर रहा था इनसे, इनको मिक्स करके जब चूहे में डाला तो चूहा मर गया। सिंगल व्यू में देख लो, फिर नेक्स्ट पेज पे चलते हैं। ठीक है, मर गया चूहा, अब क्या करें? पोस्टमार्टम किया चूहे का। वो जो डेड चूहा था, ये वाला जो डेड चूहा है, लास्ट वाले केस का जो डेड चूहा है, इस डेड चूहे की पोस्टमार्टम करी, इसके टिश्यूज निकाल के देखे तो टिश्यूज में से लाइव आर मिले, टिश्यूज में डेड एस के रिमेन्स मिले और कुछ जिंदा एस मिले, कुछ जिंदा एस वाले बैक्टीरिया मिले। तुमने तो जिंदा एस डाला ही नहीं था, या तो हीट किल्ड एस है वो, या वो लिविंग आर है, लेकिन मरे हुए चूहे में से आर के साथ साथ कुछ जिंदा एस भी मिले। तो इन्होंने क्या कंक्लूजन दिया? ग्रिफिथ ने कंक्लूजन क्या दिया हमें? ग्रिफिथ ने बोला कि कुछ आर, सारे के सारे नहीं, कुछ जिंदा आर है, कुछ जिंदा एस है, कुछ डेड एस के रिमेन्स हैं। तो ये दोनों चीज तो डाली थी, ये तो डाला ही नहीं था। तो ग्रिफिथ ने क्या बोला कि कुछ जिंदा आर, उन्होंने अपने आप को जादुई शक्तियों से ट्रांसफॉर्म करा लिया। किसमें? जिंदा एस में। सारे के सारे आर एस में चेंज नहीं हुए, कुछ आर एस में चेंज हुए। उन्होंने कहा कि किसी तरीके से, किसी जादुई शक्ति से आर ने अपने आप को एस में ट्रांसफॉर्म करा लिया, बदला लिया अपने आप को। और इन्होंने जिस चीज से यह बदलाव आया, उस जादुई शक्ति को इन्होंने नाम दे दिया ट्रांसफॉर्मिंग प्रिंसिपल।
जैसे हमने कहा था मेंडल को पता थोड़ी था कि जीन क्या होता है, dna क्या होता है, मेंडल को नहीं पता था, तो मेंडल ने बोल दिया फैक्टर होता है। ऐसे ही ग्रिफिथ ने क्या बोला, ग्रिफिथ ने कहा कि भाई कोई चीज है जो आर को एस में ट्रांसफॉर्म करवाती है, तो उन्होंने उस चीज को बस बोल दिया ट्रांसफॉर्मिंग प्रिंसिपल। वो ट्रांसफॉर्मिंग प्रिंसिपल क्या है, वो केमिकल क्या है, वो उनको पता नहीं था। तो ये था ग्रिफिथ का काम, ठीक है। दो टाइप के आर लिए, एक आर जो डिजीज नहीं कराता, एक जो डिसीज कराता है। चूहे में डालना शुरू किया, लिविंग आर से चूहा जिंदा रहा, लिविंग एस से चूहा मर गया, हीट किल्ड एस से चूहा जिंदा रहा। हीट किल्ड एस मतलब उस एस के सॉल्यूशन को, पानी है, पानी में एस बैक्टीरिया है, उबाल दो तो एस मर जाता है। लेकिन जब इनके कॉम्बिनेशन को थोड़ी देर रखा, फिर उसको माउस में डाला तो माउस मर गया। मरे हुए चूहे में से, मरे हुए चूहे में से जिंदा आर डेड एस के साथ जिंदा एस मिला। तो इन्होंने कहा कि कोई केमिकल है, कोई ट्रांसफॉर्मिंग प्रिंसिपल है जो लिविंग आर को लिविंग एस में चेंज कराता है। इस लिविंग एस ने फिर उस चूहे के अंदर डिसीज कराया और उसकी वजह से चूहा मर गया। ठीक है, this living S cause the death of the mouse. ठीक है, करा दिया है सारा काम। इनसे जब पूछा गया कि सर आप ये बताइए कि ट्रांसफॉर्मिंग प्रिंसिपल है क्या, तो ये नहीं बता पाए। इनसे जब ये पूछा गया ना सारा चीज, तो ये बता नहीं पाए आगे की चीजें। डिस्कवरी ऑफ न्यूक्लिन मिशर ने कर दिया था, प्रिंसिपल्स ऑफ इनहेरिटेंस मेंडल ने दे दिया था। तो 1926 तक आते आते क्वेस्ट, क्वेस्ट मतलब आपकी एक ट्रेजर हंट की तरह, साइंटिस्ट 1926 तक इस चीज के भूखे थे कि ये मॉलिक्यूलर लेवल पे genetic material आखिर है क्या, कैसे चीजें कंट्रोल हो रही हैं। तो मेंडल ने, सटन ने, मॉर्गन ने, सबने बहुत सारे काम किए। 1928 में ग्रिफिथ ने स्ट्रेप्टोकोकस न्यूमोनी पे काम किया, ये न्यूमोनिया कराता है। इन्होंने क्या देखा, एक जादुई ट्रांसफॉर्मेशन देखा बैक्टीरिया में। During the course of experience इन्होंने देखा कि लिविंग ऑर्गेनिज्म ने अपना फिजिकल फॉर्म चेंज किया। आपने कोई भी लिविंग एस नहीं डाला था, फिर भी लिविंग एस मिला। स्ट्रेप्टोकोकस का ही न्यूमोकोकस नाम है। अब इन्होंने क्या बोला, कुछ स्मूथ और शाइनी कॉलोनीज बनाते हैं उनको एस टाइप बोल दिया, जो रफ कॉलोनी बनाते हैं उनको आर बोल दिया। S bacteria have a mucopolysaccharide coat.
यही मैंने तुम्हें लिखवाया है ग्लाइकोकैलिक्स, या उसी को हम बोल रहे हैं कैप्सूल। आर स्ट्रेन के पास नहीं है, तो जो भी चूहे को एस डालोगे, एस वाला वायरुलेंट है, वो मर जाएगा न्यूमोनिया से। लेकिन जिस भी चूहे को आर से डालोगे उसको न्यूमोनिया नहीं हो सकता। एस को माउस में डाला, माउस मर गया। आर को माइस में डाला, चूहा जिंदा रहा। अब Griffith was able to kill bacteria by heating them. तो उन्होंने क्या कहा, हीट किल्ड एस जो है वो माउस को नहीं मार सकता। हीट किल्ड एस चूहे में डाला, चूहा जिंदा। लेकिन जब ये कॉम्बो डाला तो चूहे की मृत्यु हो गई। अब इन्होंने क्या कहा, he recovered living S from dead चूहा। इन्होंने क्या कंक्लूजन दिया कि आर स्ट्रेन समहाउ किसी तरीके से ट्रांसफॉर्म हो गया by heat killed S. Heat killed S की मदद से उसने अपने आप को एस में चेंज कर दिया। कुछ ट्रांसफॉर्मिंग प्रिंसिपल था जिससे हीट किल्ड एस से आर ने स्मूथ पॉलीसैकेराइड कोट बना बना के वायरुलेंस ले ली। आर ने मरे हुए एस से कुछ लिया जिससे उसने अपने आप को एस में चेंज कर लिया। कई बार होता है आप गेम खेलते हो, पबजी टाइप के गेम खेलते हैं ना, या पहले भी बहुत सारे गेम खेलते थे, है ना। तो जो पहले आप गेम्स खेलते थे उसमें क्या होता था, मान लो आप और आपके साथ में कोई है, तुम्हारे पास कोई वेपन खत्म हो चुका है, अब तुम्हारे सामने कोई बंदा मरा पड़ा है, उसके पास वो वेपन है, तो तुम उसके पास जाके वो वेपन लेके तुम वो वेपन यूज कर सकते हो। तो एस के पास वेपन था उसका कैप्सूल, तुमने जब एस को मारा तो तुमने सब कुछ डिस्ट्रॉय कर दिया उसका। लेकिन जब लिविंग आर और डेड एस को एक साथ रखा तो लिविंग आर ने उस डेड एस में से कोई ऐसी चीज ली जिससे कि आर ने वो कैप्सूल बनाया, वो एस में चेंज हुआ और डिजीज करा दी। ठीक है। तो however the biochemical nature of genetic material was not defined. Griffith के experiment से पता नहीं चला कि वो genetic material क्या है, बट ये पता चला कि हाँ कोई चीज है जो ट्रांसफर हो सकती है। ठीक है। लिविंग एस इंजेक्ट, चूहा मर गया, लिविंग आर चूहा जिंदा, हीट किल्ड एस चूहा जिंदा, लेकिन इनके मिक्सचर से चूहा मरा और मरे हुए चूहे से मिला लिविंग एस। तो ये था सारा ग्रिफिथ का experiment.
फिर सेकंड काम एवरी, मैक्लॉड और मैकार्टी का। नेक्स्ट काम लिख लो, एवरी, मैक्लॉड, मैकार्टी का। इनके जो काम की ड्यूरेशन है, इनका काम दिखने में बहुत सिंपल है, लेकिन बहुत लंबा काम है। 1928 में ग्रिफिथ ने ट्रांसफॉर्मिंग प्रिंसिपल का कॉन्सेप्ट दिया था। इन तीनों ने मिलके पता लगाया, इन्होंने किया biochemical characterisation of transforming principle. इन्होंने पता लगाया बायोकेमिकल कैरेक्टराइजेशन मतलब बायोकेमिकली उसका कैरेक्टर पता लगाना। तो एवरी, मैक्लॉड, मैकार्टी ने बहुत लंबे समय के experiment के बाद ये बताया कि आपका जो ट्रांसफॉर्मिंग प्रिंसिपल है इट इज dna. ठीक है, biochemical characterisation of transforming principle. Avery, MacLeod, McCarty ने पता लगाया कि ये ट्रांसफॉर्मिंग प्रिंसिपल dna है, ये RNA नहीं होता, ये प्रोटीन नहीं होता, ये लिपिड नहीं होता, ये dna का मॉलिक्यूल है जो ट्रांसफॉर्मेशन करवाता है। ठीक है, कैसे करवाया? बहुत प्यारा experiment है, बहुत प्यारा, बहुत सिंपल सा experiment है। हमारी गड़बड़ कहां से आई थी? एक ऐसा टेस्ट ट्यूब जिसमें इस टेस्ट ट्यूब में लिविंग आर है और इस टेस्ट ट्यूब में डेड एस का dna, RNA, प्रोटीन सब है। डेड एस का जितना भी dna है वो भी इस सोल्यूशन में है, इसका जितना RNA है वो भी इसमें है, जितना प्रोटीन है वो भी इसमें है, वो फ्री फॉर्म में है टेस्ट ट्यूब में। अब इन्होंने क्या किया, इन्होंने इस टेस्ट ट्यूब के सॉल्यूशन को तीन हिस्सों में बांट दिया।
तीन हिस्सों में बांटा। तो सब टेस्ट ट्यूब्स में लाइव आर के मेंबर्स हैं और तीनों टेस्ट ट्यूब में एस के dna RNA प्रोटीन है। सेम चीज को बस तीन हिस्सों में बांट दिया। लेकिन बांटा क्यों? बहुत दिमाग लगाया इन्होंने। पहले टेस्ट ट्यूब में एंजाइम डाला डीएनएज। डीएनएज क्या करेगा? एस के सारे dna को, इस सोल्यूशन में dna RNA प्रोटीन सब था, लेकिन अब यहां पे सारा dna डिस्ट्रॉय हो चुका है। There is no DNA, RNA है और प्रोटीन है। बाहर क्या है सारा मेरा? Dead S. सेकेंड ट्यूब में इन्होंने एंजाइम डाला आरएनएज, आरएनएज। तो अब जितना डेड एस है उसका dna सही सलामत है, RNA सारा डिस्ट्रॉयड, प्रोटीन सारे सही सलामत है। और थर्ड ट्यूब में इन्होंने डाला प्रोटीएज। प्रोटीएज जब डालेंगे तो जितना डेड एस है, dna इसका सही है, RNA इसका सही है, लेकिन सारा प्रोटीन डिस्ट्रॉयड। तो पहली ट्यूब में सारा dna नहीं है, नो dna, फिर RNA नहीं, फिर प्रोटीन नहीं। ऐसे करके मिक्सचर को ट्रीट किया। फिर क्या किया इन्होंने, इस मिक्सचर को चूहों में डाला, इस मिक्सचर को चूहों में डाला, इस मिक्सचर को चूहे में डाला। क्या रिजल्ट आया? इस मिक्सचर से चूहा जिंदा, इस कॉम्बिनेशन से चूहा डेड, इस कॉम्बिनेशन से चूहा डेड। मर गए चूहे भाई साहब। अब हमने क्या पढ़ा था अभी अभी, जब तुम आर और डेड एस का मिक्सचर लेते हो, जब तुम आर और डेड एस का मिक्सचर लेके चूहे में डालते हो और अगर चूहा मर रहा है तो इसका मतलब क्या है कि वहां पे ट्रांसफॉर्मेशन हो रही है। चूहा अगर मर रहा है मतलब ट्रांसफॉर्मेशन है।
चूहा नहीं मरा, Transformation एब्सेंट। चूहा मर गया, Transformation प्रेजेंट। चूहा मर गया, transformation present. Transformation absent, present and present. तो अब इन्होंने दिमाग चलाया कि पहले केस में dna नहीं है तो चूहा जिंदा बच गया, Transformation नहीं हो रही। सेकेंड केस में देखा dna प्रेजेंट है, चूहा मर रहा है, Transformation हो रही है। थर्ड केस में देखा अगेन यहां पे भी dna है तो चूहा मरा और Transformation हो रही है। RNA प्रोटीन दोनों प्रेजेंट है, नो Transformation. RNA की एब्सेंस से Transformation को फर्क नहीं पड़ रहा। प्रोटीन प्रेजेंट है लेकिन प्रोटीन तो यहां पे भी प्रेजेंट था, Transformation नहीं हो पा रहा था। इस केस में प्रोटीन एब्सेंट है, RNA प्रेजेंट, लेकिन RNA जब प्रेजेंट था तब भी Transformation नहीं हो पाया। तो इन्होंने बस क्या देखा कि dna की एब्सेंस ही Transformation रोक पाती है। डीएनएस डालने से Transformation रुकता है, आरएनएज और प्रोटीएस से Transformation नहीं रुकता। इसका मतलब जितने भी लिविंग are हैं उसमें से कुछ मेंबर ने क्या किया, एस के dna का वो टुकड़ा अपने अंदर ले लिया जिससे कैप्सूल बनाने की इंफॉर्मेशन आती है। तो उन्होंने अपने आप को चेंज कर लिया एस में, और एस में चेंज करने के बाद डिजीज कराई, और डिजीज कराने की वजह से चूहा मर गया। तो इन्होंने पता लगाया कि वो ट्रांसफॉर्मिंग प्रिंसिपल dna था। सिर्फ dna की एब्सेंस से Transformation रुक सकती है, वरना dna प्रेजेंट है तो इस कॉम्बिनेशन से चूहा मरेगा ही मरेगा। Transformation हो रही है, आर एस में ट्रांसफॉर्म हो रहा है। तो ये देख लो सिंगल व्यू में, this was Avery, MacLeod and McCarty's work. इन्होंने बताया कि DNA is the transforming principle. इन्होंने बोला कि भाई dna genetic material है, dna हेरिडिटरी मटेरियल है, ये भी बोला इन्होंने, बट कोई इनकी बात से कन्विंस नहीं हुआ। एनसीईआरटी की लाइन है, एवरी, मैक्लोड, मैकार्टी ने 1933 से 1944 में काम किया। इन्होंने बायोकेमिकली पता लगाया ट्रांसफॉर्मिंग प्रिंसिपल क्या है। तो इन्होंने क्या डिस्कवर किया कि प्रोटीएस और RNase did not affect transformation, उससे Transformation को कोई फर्क नहीं पड़ा। तो उन्होंने कहा कि ट्रांसफॉर्मिंग प्रिंसिपल प्रोटीन और RNA हो ही नहीं सकता। लेकिन जब डाइजेशन डीएनएज से कराया तो आपकी Transformation रुक गई, तो dna की वजह से Transformation हो रही थी। इन्होंने कंक्लूड किया कि dna हेरिडिटरी मटेरियल है, लेकिन सारे बायोलॉजिस्ट उसको नहीं मानते।
उनके, जैसे हमने कहा था मेंडल के काम को बाकी बायोलॉजिस्ट ने नहीं माना, तो ऐसे इन्होंने जब बोला dna हेरिडिटरी मटेरियल है तो बाकी लोगों ने उसको नहीं माना। ठीक है, फिर मानेंगे कैसे? तो एक तीसरा काम आया, हमने कहा ना तीन साइंटिस्ट के काम पढ़ने हैं, तो लास्ट काम किया हर्शी और चेज ने। इनका काम 1952 का था, ठीक है, एनसीईआरटी में दिया हुआ है। हर्षे और चेज ने 1952 में काम किया था। बहुत इंटरेस्टिंग काम है इनका भी, बहुत इंटरेस्टिंग काम है हर्षे और चेज का भी। इनके लिए एनसीईआरटी की एक लाइन है, unequivocal proof that DNA is genetic material. Unequivocal, ऐसी बात कह देना कि अब कोई उस बात को चैलेंज ना कर पाए, कोई उस बात को झुटला ना सके, ऐसी बात को हम बोलते हैं अनइक्विवोकल। उसके समान अब कोई भी कुछ बोल नहीं सकता है, तो that is known as unequivocal. ये as it is statement Hershey और चेस के लिए दी है एनसीईआरटी ने। इन्होंने क्या किया, इन्होंने ई कोलाई को यूज किया और इन्होंने बैक्टीरियोफाजेस को यूज किया। T two, T four, T six ये बैक्टीरियोफाज के नाम रखे गए हैं। ई कोलाई और टी टू बैक्टीरियोफाज यूज किया इन्होंने। और इन्होंने क्या किया, कुछ बैक्टीरियोफाज को इन्होंने रेडियो एक्टिव फॉस्फोरस में ग्रो किया और कुछ को रेडियो एक्टिव सल्फर में ग्रो किया। रेडियो एक्टिव आइसोटोप्स का यूज किया गया। यस, रेडियो एक्टिविटी के बहुत सारे यूसेज हैं, हार्मफुल भी बेनिफिशियल भी। इलेवेंथ में हम पढ़ते हैं कि मेल्विन कैल्विन ने ही यही रेडियो एक्टिव आइसोटोप्स यूज किए थे कार्बन के, तो उन्होंने सारी सी थ्री साइकिल डिस्कवर करी। यहां पे रेडियो एक्टिव आइसोटोप थे thirty two P and thirty five S, और उसमें किसको उगाया है? सिर्फ वायरस को।
कुछ वायरसेस को रेडियो एक्टिव फॉस्फोरस में रखा, कुछ वायरसेस को रेडियो एक्टिव सल्फर में रखा। अब जब रेडियो एक्टिव फॉस्फोरस में रखते हैं तो फॉस्फोरस खाली dna में मिलता है, प्रोटीन कोट में नहीं। तो सारा का सारा dna रेडियो एक्टिव हो गया इसका। Dna is radioactive. Phosphorus protein में नहीं मिलता है, dna में मिलता है। और जिन बैक्टीरियोफाजेस को रेडियो एक्टिव सल्फर में रखा, उन सब का प्रोटीन, प्रोटीन कहां मिलता है हमें? कैप्सिड में। कैप्सिड रेडियो एक्टिव हो गया, dna नॉर्मल है, दे हैव नॉर्मल dna. तो इन्होंने बैक्टीरियोफाज लिया, कुछ को रेडियो एक्टिव फॉस्फोरस में रखा, उनका dna रेडियो एक्टिव हो गया। जिसे रेडियो एक्टिव सल्फर में रखा, उनका प्रोटीन रेडियो एक्टिव हो गया। कैप्सिड जो होता है वो प्रोटीनीशियस है, प्रोटीन के पास फॉस्फोरस नहीं होता, dna के पास सल्फर नहीं होता। तो रेडियो एक्टिव फॉस्फोरस से सिर्फ dna रेडियो एक्टिव बनता है, रेडियो एक्टिव सल्फर से सिर्फ कैप्सिड रेडियो एक्टिव बनता है। सिंगल व्यू में देख लो क्या किया इन्होंने आगे, बड़ा मस्त काम है इनका भी। इनके पास एक बैक्टीरियोफाज है जिसकी dna रेडियो एक्टिव है, और एक बैक्टीरियोफाजेस हैं जिनका प्रोटीन कोट रेडियो एक्टिव है। पिंक कलर में रेडियो एक्टिविटी के लिए यूज करूंगा। अब सबसे पहली स्टेप इन्होंने कराई इन्फेक्शन की। तो मेरे पास ई कोलाई बैक्टीरिया है, इस पे इन्होंने कराया इन्फेक्शन। तो बैक्टीरियोफाज आके बैठा यहाँ पे और इस बैक्टीरियोफाज ने अपना dna अंदर रिलीज कर दिया। यहां पे भी बैक्टीरियोफाज आके बैठा, इसने भी अपना genetic material इंजेक्ट कर दिया। ये हो गया इन्फेक्शन की स्टेप। सेकेंड स्टेप होता है इनको अलग करना। तो नॉर्मल सेंट्रीफ्यूज मशीन जो होती है, जैसे मिक्सी होती है, उसके अंदर रखा बैक्टीरिया अलग हो जाएंगे, एम्प्टी कैप्सिड अलग, genetic material अंदर जा चुका है, एम्प्टी कैप्सिड अलग। ये वाला बैक्टीरियोफाज है जिसका रेडियो एक्टिव फॉस्फोरस है, dna रेडियो एक्टिव है। ये बैक्टीरियोफाज है जिसे सल्फर में ग्रो किया था तो उसका कैप्सिड रेडियो एक्टिव है। इन्फेक्शन कराया, सेंट्रीफ्यूज से इनको अलग कराया। थर्ड स्टेप में सेंट्रीफ्यूगेशन, ब्लेंडिंग नॉर्मल मिक्सी में कराई। अब जब आप सेंट्रीफ्यूज कराते हो तो सेंट्रीफ्यूज का नियम है कि भारी चीज नीचे आती है और लाइट चीज ऊपर रह जाती है। तो हमें पता है कि बैक्टीरिया भारी है तो नीचे सारा बैक्टीरिया आता है और जितना भी वायरस है, जितना भी वायरस है, वायरस हमारे ऊपर के सॉल्यूशन में आएगा। ऊपर का जो सॉल्यूशन है इसके अंदर आएगा सारा का सारा मेरा वायरस। अब क्या रिजल्ट आएगा यहां से? यहां पर जितना वायरस है वो नॉर्मल है, यहां पे जो वायरस है वो रेडियो एक्टिव है कैप्सिड। ठीक, क्या देखा इन्होंने? सारी की सारी जो रेडियो एक्टिविटी आ रही है, ऑल द रेडियो एक्टिविटी वो आ रही है सुपरनेटेंट से, और बैक्टीरिया पेलेट इसका नॉर्मल है। पेलेट मतलब जो नीचे है, सुपरनेटेंट मतलब जो ऊपर है। पेलेट मतलब जो इकट्ठा हो जाता है और जो लिक्विड है उसे सुपरनेटेंट कहते हैं। लेकिन इस केस में सारी की सारी रेडियो एक्टिविटी बैक्टीरिया निकाल रहा है, तो पेलेट रेडियो एक्टिव हो गया, बैक्टीरिया बिकेम रेडियो एक्टिव और सारा वायरस वाला सुपरनेटेंट नॉर्मल।
इस एक्टिविटी से इन्होंने प्रूव किया रियल टाइम में कि जो मटेरियल ट्रांसफर होता है वो dna है, प्रोटीन ट्रांसफर नहीं होते, dna का ट्रांसफर होता है। कैसे, वापस से देख लो। बैक्टीरियोफाज है, कुछ को रेडियो एक्टिव फॉस्फोरस में रखा तो खाली dna रेडियो एक्टिव बना, जिसको रेडियो एक्टिव सल्फर में रखा उसका खाली कैप्सिड, उसका खाली प्रोटीन रेडियो एक्टिव बना। ठीक है, अलाउ किया ई कोलाई को इन्फेक्ट करने के लिए, ब्लेंडिंग से उनको अलग किया, सेंट्रीफ्यूज किया, और जब रेडियो एक्टिविटी चेक की तो एक ट्यूब है जिसमें सारा बैक्टीरिया रेडियो एक्टिव हो चुका है, हमने तो बैक्टीरिया को रेडियो एक्टिव बनाया ही नहीं था। और उन्होंने क्या देखा, सारा का सारा जो वायरस का कैप्सिड है वो बिना रेडियो एक्टिविटी के। अब आपने इस वाले साइड में लेफ्ट हैंड साइड जो रिएक्शंस हैं इसमें रेडियो एक्टिव कौन था, dna रेडियो एक्टिव था वायरस का, तो सारा dna बैक्टीरिया के पास गया, तो प्रूफ हो गया कि DNA is the genetic material जो पास होता है। दूसरे टेस्ट ट्यूब में बैक्टीरिया नॉन रेडियो एक्टिव है, लेकिन सारा जो वायरस का कैप्सिड है वो रेडियो एक्टिविटी निकाल रहा है। यहां पे आपने रेडियो एक्टिव किसको बनाया था, प्रोटीन को, तो प्रोटीन की रेडियो एक्टिविटी अभी भी वायरस के पास है, लेकिन जो dna रेडियो एक्टिव था वो बैक्टीरिया के पास जा चुका है। तो यहां से उन्होंने प्रूव किया कि जो मटेरियल ट्रांसफर होता है वो dna है, प्रोटीन नहीं। तो इन्होंने अनइक्विवोकल प्रूफ दिया that DNA is the genetic material. एक सेल से दूसरे सेल में dna का ट्रांसफर होता है। सिंगल व्यू में देख लो, फिर एनसीईआरटी देख लेते हैं इसकी। तो ये हर्षे और चेज ने experiment किया था, ठीक है। genetic material DNA है, इसका अनइक्विवोकल प्रूफ हर्षे और चेज ने दिया 1952 के अंदर। क्या किया इन्होंने, बैक्टीरियोफाज बैक्टीरिया से अटैच होता है, उसका genetic material बैक्टीरिया के अंदर घुस जाता है। अब बैक्टीरिया का सेल वायरस के genetic material को अपने जैसा ही ट्रीट करता है और फिर बहुत सारे और वायरस बनाता है। हर्षे और चेज ने डिस्कवर किया था कि प्रोटीन या dna में से कौन है जो बैक्टीरिया के अंदर जाएगा। तो इन्होंने वायरसेस को ऐसे मीडियम में ग्रो किया जहां रेडियो एक्टिव फॉस्फोरस था और कुछ में रेडियो एक्टिव सल्फर था।
जिन वायरस को रेडियो एक्टिव फॉस्फोरस में ग्रो किया उनका dna रेडियो एक्टिव बना, प्रोटीन नॉर्मल था क्योंकि dna में फॉस्फोरस मिलता है। जिन वायरसेस को रेडियो एक्टिव सल्फर में ग्रो कराया इनका प्रोटीन रेडियो एक्टिव बना, ठीक है, क्योंकि DNA does not contain sulphur, DNA में कहीं भी सल्फर नहीं है। तो रेडियो एक्टिव फॉस्फोरस में dna रेडियो एक्टिव बना, रेडियो एक्टिव सल्फर में प्रोटीन कोड रेडियो एक्टिव बना। इन फाजेस को ई कोलाई से अटैच करवाया तो वो इन्फेक्शन की स्टेप, फिर वायरल कोट्स को बैक्टीरिया से अलग कराया ब्लेंडर में डाल के, प्रॉपर मिक्सी में डाल के, फिर उनको सेंट्रीफ्यूज से अलग कर लिया। अब जिस बैक्टीरिया को इन्फेक्शन मिला था उस वायरस से जहां dna रेडियो एक्टिव है, तो वो सारे बैक्टीरिया रेडियो एक्टिव हो गए। क्या इशारा मिला कि dna पास हो गया वायरस से बैक्टीरिया में। बैक्टीरिया जिनका इन्फेक्शन ऐसे वायरस से कराया जिनके पास रेडियो एक्टिव प्रोटीन था, तो ऐसे बैक्टीरिया रेडियो एक्टिव नहीं बने। तो इसका मतलब protein did not enter the bacteria. तो प्रूफ आ गया DNA is the genetic material. देख लो यहाँ पे सेम चीज, ग्रीन कलर रेडियो एक्टिविटी है, तो यहाँ पे कैप्सिड रेडियो एक्टिव है, प्रोटीन रेडियो एक्टिव है, और यहाँ देखो dna, अंदर का जो dna है उसको रेडियो एक्टिव बनाया है। इन्फेक्शन कराई, मिक्सी में डाल के ब्लेंडिंग कराई, सेंट्रीफ्यूज कराया। अब रिजल्ट क्या आया? बैक्टीरिया नॉर्मल है, सुपरनेटेंट रेडियो एक्टिव, और जहां पे वायरस का dna रेडियो एक्टिव था वहां बैक्टीरिया रेडियो एक्टिविटी दे रहा है, सारा सुपरनेटेंट एकदम नॉर्मल। ये एनसीईआरटी का डायग्राम सेम चीज दिखाई है इन्होंने, रेड कलर से रेडियो एक्टिविटी दिखाई है। तो रेडियो एक्टिव जब dna था तो इन्होंने क्या लिखा, रेडियो एक्टिविटी आई बैक्टीरिया के सेल्स में। जब कैप्सिड रेडियो एक्टिव था तो रेडियो एक्टिविटी आई सुपरनेटेंट में, तब बैक्टीरिया नॉर्मल था। तो इन सबसे सारी चीजें प्रूव हो गई, ठीक है। फिर नेक्स्ट लिख लो ये टेबल, dna वर्सेस RNA. हमने कहा था लास्ट हमारा चीज है dna वर्सेस RNA.
कॉपी करना है इसको, ठीक है। अब dna का नेचर है double standard, DNA is double standard in nature, तो ज्यादा स्टेबल है। RNA में सिंगल स्टैंडर्ड है, एक ही स्टैंड है। और हमने क्या कहा था, RNA में टू प्राइम OH है फ्री बहुत सारे। इसके पास है थाइमीन विच इज फाइव मिथाइल यूरासिल। हमने कहा था यूरासिल पर ही फिफ्थ पोजीशन पर जब मिथाइल आता है तो वो थाइमीन बन जाता है। मिथाइलेशन से dna और स्टेबल बनता है। यहां पे टू प्राइम पे डीऑक्सी शुगर है, non reactive position. Uracil more reactive है। और राइबोज में हमने कहा था it has free two prime OH। Deoxyribose sugar पे कोई भी रिएक्टिव पोजीशन नहीं बची थी, लेकिन राइबोज में थ्री प्राइम OH के अलावा हर टू प्राइम पे OH है जो रिएक्टिविटी दे सकता है। तो dna स्ट्रक्चरली और केमिकली ज्यादा स्टेबल है, रिएक्टिव कम है केमिकली। RNA स्ट्रक्चरली और केमिकली लेस स्टेबल है, ज्यादा रिएक्टिव है, तो इसमें फास्ट म्यूटेशन हो सकती है, यहां स्लो म्यूटेशन होती है, ये धीरे धीरे म्यूटेट करता है। dna में हमने सेंट्रल डॉगमा में क्या पढ़ा था, dna कभी डायरेक्ट प्रोटीन नहीं बनाता, dna हमेशा डिपेंडेंट है RNA पे प्रोटीन बनाने के लिए, लेकिन सारी प्रोटीन मशीनरी RNA के चारों तरफ है। प्रोटीन बनाने के लिए राइबोसोम चाहिए, वो राइबोसोमल RNA बनाता है। प्रोटीन बनाने के लिए अमीनो एसिड को लाना होता है, वो टीआरएनए करता है। प्रोटीन बनाने की जो इंफॉर्मेशन है कि किस सीक्वेंस में अमीनो एसिड लगेंगे, वो एमआरएनए के पास इंफॉर्मेशन है। प्रोटीन में अमीनो एसिड के बीच में बॉन्ड बनाना है, वो भी राइबोसोमल RNA करता है। तो सारी मशीनरी RNA के चारों तरफ इवॉल्व हो रही है। तो आपकी इंफॉर्मेशन किसको स्टोर करना चाहिए, जो स्टेबल हो या अनस्टेबल? तो DNA being more stable, it is preferred for storing information. एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन में इंफॉर्मेशन एज इट इज पास होनी चाहिए, बिल्कुल एज इट इज। अगर पेरेंट से बच्चे में ही म्यूटेटेड चीजें जाएंगी तो फिर तो स्पीशीज ही चेंज होती चली जाएगी हर बार, बच्चे अपने माँ बाप के बिल्कुल अलग हो जाएंगे, ऐसा तो नहीं होता। RNA is better for transmission. Transmit करने का मतलब क्या है? इंफॉर्मेशन को अब आपको शो करना है, एक्सप्रेस करना है। तो RNA ज्यादा रिएक्टिव है केमिकली, तो इसलिए इससे चीजें एक्सप्रेस हो पाती हैं, केमिकल रिएक्शंस हो पाते हैं, तो आप प्रोटीन्स बनवा सकते हो RNA की मदद से। dna में आप चीजों को, इंफॉर्मेशन को स्टोर करके न्यूक्लियस के अंदर छुपा के रख देते हो, ठीक है। तो ये है dna वर्सेस RNA का कॉन्सेप्ट।
वीडियो को पॉज करके सारे फीचर्स देख लेना। dna ज्यादा सूटेबल है भाई। dna, एनसीईआरटी क्या कहती है कि genetic material कैसा होना चाहिए, जो ज्यादा केमिकली और स्ट्रक्चरली स्टेबल हो, जो धीरे-धीरे म्यूटेट करे, जहां इंफॉर्मेशन अच्छे से स्टोर हो पाए, ऐसी चीज आपका अच्छा genetic material है। तो हमने कहा था सब में genetic material हमेशा dna होता है। कुछ ही वायरसेस है जिसमें RNA genetic material है, तो वो वायरस बहुत जल्दी जल्दी म्यूटेट करते हैं और उनसे बड़ी दिक्कत होती है। तो ये देख लो dna वर्सेस RNA, ठीक है। इसकी भी एनसीईआरटी देख लेते हैं, क्या बोला एनसीईआरटी ने। एनसीईआरटी ने कहा कि it is clear that between protein versus DNA as the genetic material, Hershey और चेज ने क्लियरली बता दिया था भाई dna genetic material होगा, DNA acts as genetic material, ये क्लियर हो गया सबको। लेकिन कुछ वायरसेस हैं जहां RNA genetic material का काम करता है। स्टार्टिंग में ही लिखवा दिया था एग्जाम्पल टीएमवी और क्यूबी बैक्टीरियोफाज, ठीक है। अब सवाल आया कि क्यों dna प्रीडोमिनेंट genetic material है, क्यों dna मोनेरा से लेकर एनिमेलिया तक मेन genetic material है, जबकि RNA जो है वो बाकी डायनामिक फंक्शंस करता है। डायनामिक मतलब बहुत सारे चेंजिंग फंक्शंस, कि वो मैसेंजर भी है, वो अडेप्टर भी है। तो ऐसा क्या डिफरेंस है? मॉलिक्यूल अच्छा genetic material कब बनेगा? जब वो अपना एग्जैक्ट कॉपी खुद बनवा सके। RNA अपने खुद की कॉपी नहीं बनवाता था। RNA पहले dna में चेंज होता है, dna से ही वापस नया RNA बनता है। तो रेप्लिकेशन dna कराता है। स्टेबल होना चाहिए, तो हमने देख लिया वो dna का फीचर है। स्लो म्यूटेशन होनी चाहिए, वो भी dna का फीचर है। And it should express in Mendelian character. Mendel के लॉज में डोमिनेंस, रिसेसिव ये सब फॉलो करना चाहिए। अब ये तो तब फॉलो होगा ना जब वो स्टेबल होगा। अगर वो एक, हमने क्या कहा कि sickle cell anaemia autosomal recessive है हर ह्यूमन के लिए, बट अगर म्यूटेशन चल रही है तो फिर तो गलत हो जाता, किसी में तो वो डोमिनेंट बन जाता, किसी में रिसेसिव बन जाता, ये तो गड़बड़ हो जाती। तो dna में जो इंफॉर्मेशन है, dna जो है वो मेंडेलियन कैरेक्टर में एक्सप्रेस होता है। RNA तो बहुत जल्दी जल्दी म्यूटेट होकर अपना नेचर ही चेंज करता रहेगा, ठीक है। तो genetic material should be stable enough not to change with the stages of life cycle या एज या change in physiology of organism. तो stability is one of the property which was evident in Griffith's experiment. Heat के ट्रीटमेंट के बाद भी dna डिस्ट्रॉय नहीं हुआ।
It did not destroy the properties of genetic material. DNA एक हीट स्टेबल स्ट्रक्चर है, वो ग्रिफिथ ने बता दिया था पहले ही, ठीक है। फिर क्या लिखा है, dna के दो स्ट्रैंड्स हैं जो हमेशा कॉम्प्लीमेंट्री हैं। If separated by heating they come together, वो वापस आके जुड़ जाते हैं। फिर two prime O H at every nucleotide in RNA is a reactive group. RNA को लेबाइल, लेबाइल मतलब अनस्टेबल और इजीली डिग्रेडेबल, डिग्रेडेबल मतलब केमिकल्स के थ्रू वो डिग्रेड हो सकता है। RNA में कैटालिटिक नेचर भी है तो वो बहुत ज्यादा रिएक्टिव है। dna केमिकली कम रिएक्टिव है, स्ट्रक्चरली ज्यादा स्टेबल है एज कंपेयर टू RNA. तो दोनों में से DNA is the better genetic material. फिर presence of thymine in place of uracil additional stability देता है dna को, यह भी हमने देख लिया था। RNA क्योंकि अनस्टेबल है, जल्दी में रेट पे म्यूटेट करता है। जिन वायरसेस में RNA जीनोम है वो बहुत फास्ट इवॉल्व करती हैं, जैसे कि कोरोना वायरस। कोरोना वायरस की कितनी स्ट्रेन्स डेवलप होती जा रही हैं, इसीलिए हो रही हैं। RNA can directly code for protein, तो इजीली एक्सप्रेस कर सकता है, लेकिन dna पूरा का पूरा डिपेंडेंट है RNA पर। तो इन्होंने बता दिया सारा का सारा कि DNA is preferred for storage, transmission या एक्सप्रेशन के लिए RNA इज बेटर। तो ये था सारा का सारा आज का हमारा कॉन्सेप्ट। क्विकली क्वेश्चंस देख लो क्विकली। न्यूक्लियोसोम क्या था? जो तुमने पढ़ा है आंसर हमेशा वही होगा, याद रखना। जो तुमने पढ़ा है आंसर हमेशा वही होगा। क्या है न्यूक्लियोसोम के लिए सही चीज? करेक्ट। तुमने ये पढ़ा है तो यही आंसर होगा हमेशा। सिर्फ dna नहीं था, dna के साथ पॉजिटिव हिस्टोन ऑक्टामर भी था। नेक्स्ट, हिस्टोन किसमें रिच होते हैं? लाइसिन एंड आर्जिनिन में रिच होते हैं। नेक्स्ट, गलत स्टेटमेंट बतानी है। तो uracil is present in RNA at the place of thymine, ये तो करेक्ट है। dna एंड प्रोटीन से क्रोमैटिन बनता है, करेक्ट है। हेटेरोक्रोमैटिन हाईली कंडेंस्ड है, करेक्ट है। The process involved in RNA formation of the DNA template is called replication, गलत।
dna से RNA बनना ट्रांसक्रिप्शन था, रेप्लिकेशन में dna से dna बनता है। फिर ये क्वेश्चन हमने लास्ट लेक्चर में भी डिस्कस किया था। हमने क्या कहा था कि नाइट्रोजीनस बेसिस शुगर से ग्लाइकोसाइडिक लिंकेज से ये करेक्ट था। फॉस्फेट ग्रुप 5 प्राइम फॉस्फोएस्टर से करेक्ट था। दो न्यूक्लियोसाइड्स में ग्लाइकोसाइडिक लिंकेज ये गलत था। इतना हमने कल भी डिस्कस किया था। अब आज हमने पढ़ा कि negatively charge DNA positively charge histone के साथ जुड़ के न्यूक्लियोसोम बनाते हैं, तो ट्रू है। क्रोमैटिन जो ज्यादा डेंस है उसे यूक्रोमैटिन कहते हैं, ये फॉल्स है। तो 1, 3 एंड 4 ये करेक्ट, क्वेश्चन ने पूछा है इनकरेक्ट, तो 3 एंड 5। कल हमने एलिमिनेशन से ये चीज कर ली थी कि इनकरेक्ट में 3 एंड 5 है। स्ट्रेप्टोकोकस कैसा है? स्ट्रेप्टोकोकस के लिए क्या सही है यहाँ पे? वायरुलेंट फॉर्म में स्मूथ, ये करेक्ट है। वायरुलेंट रफ नहीं हो सकता, नॉन वायरुलेंट में कैप्सूल नहीं हो सकता, और सारे फॉर्म्स रफ नहीं थे। Next question, during infection of E coli by T2 bacteriophage, proteins are the only phage components that actually enter the cell. Absolutely false. Both proteins can enter the cell. False. सिर्फ प्रोटीन्स जो इन्फेक्ट करेंगे they can be detected in the progeny phage. False. सिर्फ न्यूक्लिक एसिड एंटर करेंगे, ट्रू। नेक्स्ट, एक बैक्टीरिया है, it is grown in the medium having radioactive sulfur, it incorporates radioactivity in. अगर आप एक बैक्टीरिया को रेडियो एक्टिव सल्फर में ग्रो करोगे तो वो कहां रेडियो एक्टिविटी करेगा सब में से? प्रोटीन्स में, क्योंकि कुछ अमीनो एसिड्स हैं जिनमें सल्फर बॉन्ड्स होते हैं, प्रोटीन्स में डाइसल्फाइड बॉन्ड्स होते हैं। DNA is the genetic material, ये किसने प्रूव किया था? हर्शी और चेज। एनसीईआरटी का डायग्राम है ये, एबीसी को आइडेंटिफाई करना है। तो ए जो धागा है वो मेरा क्या हो सकता है? dna. ए मेरा हिस्टोन नहीं है, ए ऑक्टामर नहीं है, ए RNA नहीं है। ये जो बी है लंबा सा, ये है एच वन हिस्टोन, और ये जो गोला है पूरा का पूरा, ये है हिस्टोन ऑक्टामर।
ठीक है, तो ये था हमारा सारा का सारा टॉपिक। एनसीईआरटी हर लेक्चर में पढ़ के आया करो। नेक्स्ट लेक्चर जो हम करेंगे उस नेक्स्ट लेक्चर में हम देखेंगे कि अब हमने पता लगा लिया भाई dna genetic material वगैरह है, अब हम देखेंगे कि RNA पहले आया था या dna. तो हम RNA वर्ल्ड का कॉन्सेप्ट देखेंगे। हम देखेंगे कि dna में जो रेप्लिकेशन है उस रेप्लिकेशन वर्ड का मतलब क्या है, उस रेप्लिकेशन का मोड क्या है और उसे प्रूफ कैसे किया गया था। Till then keep studying, keep your hopes high, stay motivated, खुश रहो, अच्छे से पढ़ो। Signing off, take care.